अभी तक हमने चारों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिस्कस कर लिए हैं, ठीक है। फिर से मैं आपको याद दिलाऊं, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कौन सी प्रॉपर्टी कहलाती है? तो आंसर है ये सॉल्यूशन की वो खूबी है, वो गुण है, वो प्रॉपर्टी है जो सिर्फ नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर डिपेंड करती हैं। किसी सॉल्यूट के नेचर पर डिपेंड नहीं करता कि आपने यूरिया डाला है या ग्लूकोज डाला है कि केन शुगर डाला है, ठीक है। कितना डाला है उसके नंबर पर डिपेंड करता है। अगर आप एक मोल यूरिया डालें और एक मोल ग्लूकोज डालें, ठीक है, तो जो प्रॉपर्टी सॉल्यूशन की एक मोल यूरिया वाला शो करेगा वही सेम प्रॉपर्टी एक मोल ग्लूकोज वाला भी शो करेगा। कौन सी प्रॉपर्टी? तो आंसर है ये चार प्रॉपर्टी जो हम अभी तक डिस्कस कर चुके हैं। आई ना बात समझ में यहां तक? ठीक है। देखिए, एक सॉल्यूशन के पास बहुत तरह की प्रॉपर्टी हो सकती है, बहुत तरह के गुण हो सकते हैं। अब जरूरी तो नहीं है कि एक मोल यूरिया वाला सॉल्यूशन और एक मोल ग्लूकोज वाले सॉल्यूशन की सारी प्रॉपर्टी एक दूसरे से मैच करें, नहीं कर सकती ना। इसके पास ढेरों तरह की प्रॉपर्टी है, बहुत सारी प्रॉपर्टी हैं। जरूरी नहीं कि सब प्रॉपर्टी एक मोल यूरिया के सॉल्यूशन की और एक मोल ग्लूकोज के सॉल्यूशन की एक जैसी हो, ठीक है। लेकिन उन्हीं बहुत सारी प्रॉपर्टी में से जो प्रॉपर्टी सेम होंगी, एक मोल यूरिया की और एक मोल ग्लूकोज के सॉल्यूशन की जो प्रॉपर्टी सेम होती हैं, उसी प्रॉपर्टी का नाम हमने क्या दिया है? Colligative property. तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी खाली गिनी चुनी प्रॉपर्टी है, ठीक है, जो सेम हो जाती हैं अलग अलग मटेरियल के सॉल्यूशन की प्रॉपर्टी सेम हो जाती हैं, तो उस प्रॉपर्टी को कॉलिगेटिव नाम देते हैं। अदरवाइज इसके पास और बहुत तरह की प्रॉपर्टी है जो सेम नहीं है। समझ में आई ना बात? समझ में आ रही बात? एक सॉल्यूशन के पास बहुत टाइप की प्रॉपर्टी हो सकती है। अब एक मोल यूरिया का सॉल्यूशन बनाओ, एक मोल ग्लूकोज का सॉल्यूशन बनाओ, तो जरूरी थोड़ी ना है कि इसके पास अगर 10 प्रॉपर्टी है, इसके पास 10 प्रॉपर्टी है, तो दसों मैच करें आपस में, ऐसा जरूरी नहीं है ना। 10 में से कोई 4 मैच कर रहा है और उन 4 का नाम हम क्या रख दे रहे हैं? कॉलिगेटिव। तो जो प्रॉपर्टी मैच करती है, सेम हो जाती है सॉल्यूशन की, ठीक है, वो प्रॉपर्टी क्या कहलाती है? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कहलाती है। अब ये प्रॉपर्टी ये नहीं देखती कि आपने एक मोल क्या डाला है, ध्यान से समझिएगा। Colligative property which depends on only number of particles, ठीक है, only number of particles, nature पर डिपेंड नहीं करता।
कैसा सॉल्यूट आपने डाला है इस पर डिपेंड नहीं करता। जैसे मैं अभी आपको एग्जांपल दे रहा था कि अगर मैं यूरिया लूं एक सॉल्यूशन और एक सॉल्यूशन बनाऊं ग्लूकोज का, ठीक है, ये दो सॉल्यूशन मैं प्रिपेयर कर रहा हूं, यूरिया का और ग्लूकोज का। तो अगर मैंने 1 लीटर पानी में 1 मोल यूरिया डाला है, 1 लीटर पानी में 1 मोल यूरिया और 1 लीटर पानी में 1 मोल ग्लूकोज डाला है, ठीक है, तो ये वो प्रॉपर्टी होंगी जो किस पर डिपेंड करती होंगी, सिर्फ नंबर्स पर डिपेंड करती होंगी। उनको इससे मतलब नहीं कि आपने 1 मोल यूरिया मिलाया है या 1 मोल ग्लूकोज मिलाया है, कितना मिलाया है इससे मतलब है। तो इसमें कितने पार्टिकल होंगे, 1 मोल में कितने पार्टिकल होते हैं, Na particle, ठीक है, और इसके 1 मोल में भी कितने पार्टिकल होंगे, Na particles. तो यहां नंबर ऑफ पार्टिकल सेम है, है ना, तो इन दोनों सॉल्यूशन की कुछ प्रॉपर्टी आपस में सेम होंगी और जो प्रॉपर्टी आपस में सेम हो रही है उसी का नाम हमने क्या दिया है, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। जरूरी नहीं कि सब प्रॉपर्टी सेम होती हैं, जो सेम होती हैं उसका नाम क्या दे देते हैं, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। और उस कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में से 4 प्रॉपर्टी आप पढ़ चुके, ठीक है, यहां तक समझ में आई बात, ठीक है ना। ये और इन चारों के लिए जो प्रॉपर्टी आपने पढ़ी है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, उनका फॉर्मूला क्या था याद है आपको? पहला RLVP हमने बनाया था, relative lowering in vapour pressure. क्या होता था? This is change in pressure, यानी ओरिजिनल प्रेशर माइनस सॉल्यूशन का pressure divided by original pressure, this is RLVP। और ये किसके बराबर आता था, ठीक है, mole fraction of solute particles, ठीक है। ये पहला। एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट कैसे निकालते थे अपन? Delta TB is equal to KB into molality.
KBL.
इसी तरह depression in freezing point, delta TF is equal to KF into molality. और लास्ट ऑस्मोटिक प्रेशर कैसे निकाला आपने?
CR.
Osmotic pressure को पाई से अपन रिप्रेजेंट करते हैं, this is CST और CRT, एक ही चीज है, ये बनाया हमने, ठीक है। ये वो प्रॉपर्टी है जो सिर्फ किस पर डिपेंड करती हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर। इस पर बिल्कुल डिपेंड नहीं करती कि आपने कौन से पार्टिकल मिलाए हैं, यूरिया मिलाया है, ग्लूकोज मिलाया है, शुगर मिलाया है, शुगर केन मिलाया है, सुक्रोज मिलाया है, क्या मिलाया है, इससे फर्क नहीं पड़ता, कितना मिलाया है इससे फर्क पड़ता है। यहां तक क्लियर है ना? ठीक है, ठीक है, ठीक है यहां तक। अच्छा अब सुनिए, अगर हमने 1 मोल यूरिया मिलाया, ध्यान से सुनिएगा ना, एक मोल मैं यूरिया का सॉल्यूशन बना रहा हूं और यहीं पर अगर मैं एक मोल NaCl का सॉल्यूशन बनाऊं, एक मोल यूरिया और एक मोल सॉल्यूशन NaCl का सॉल्यूशन, दो अलग अलग सॉल्यूशन बना रहा हूं, ठीक है। तो हम देखते हैं कि यूरिया ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसको अगर हम किसी चीज में डिसॉल्व करें, वाटर में डिसॉल्व करें, तो ये वाटर के अंदर जाकर के टूटता नहीं है। टूटने को हम बोलेंगे डिसोसिएशन नहीं होता इसका। क्या बोलेंगे? डिसोसिएशन। और डिसोसिएशन से ही मिलता जुलता एक शब्द और है, आयोनाइजेशन, जिसका आयन नहीं बनता। यूरिया एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है जिसको पानी में हम घोलेंगे तो घुल तो जाता है पानी में, डिसॉल्व हो जाता है, लेकिन टूट के आयन नहीं देता। समझ में आई बात? तो आप बाहर एक मोल यूरिया ले रहे हो हाथ में, आपने बाहर नापा, घोलने से पहले एक मोल यूरिया है, आपने पानी में घोल दिया, डिसॉल्व हो गया, डिसॉल्व होके ये टूटा नहीं, ना इसका डिसोसिएशन होता है टूटना, और ना ये पानी में घुलने के बाद जुड़ता है। जुड़ने को बोलते हैं एसोसिएशन। क्या बोलते हैं? एसोसिएशन। तो यूरिया एक ऐसा कंपाउंड है जिसका डिसोसिएशन भी नहीं होता, एसोसिएशन भी नहीं होता। एसोसिएशन मतलब दो मॉलिक्यूल मिलकर के एक मॉलिक्यूल नहीं बनाते बड़ा सा, तीन मॉलिक्यूल मिलकर के एक मॉलिक्यूल नहीं बनाते, चार मिलकर के एक नहीं बनाते, यानी आपस में कंबाइन नहीं होते, एसोसिएट नहीं होते, मिलते नहीं है। और इनका डिसोसिएशन भी नहीं होता है कि आपने एक डाला तो वो टूट के दो टुकड़े हो गए, ठीक है। तो ये एक ऐसा ऑर्गेनिक कंपाउंड है। लेकिन NaCl आप जानते हैं, NaCl को आप घोलेंगे तो ये दो आयन देता है पानी में जाकर के, Na+ और Cl-, टूटता है। NaCl इसे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट सॉल्ट है, और किसी भी सॉल्ट को हम पानी में डिसॉल्व करते हैं तो उसका क्या होता है? आयोनाइजेशन, डिसोसिएशन, आयोनाइजेशन, यानी ये अपने आयंस में टूटता है। तो एक मोल अगर मैं NaCl डाल रहा हूं तो पानी में घुलने के बाद क्या होगा? ये टूटेगा, आयोनाइज होगा, और जैसे ही आयोनाइज होगा तो एक मोल बन जाएगा Na+ और एक मोल बन जाएगा Cl-। तो अल्टीमेटली ये कितने मोल हो गए? एक मोल Na+, एक मोल Cl-, दो मोल हो गए। और एक मोल यूरिया डाले, डिसॉल्व हुआ, तो डिसॉल्व होने के बाद भी ये कितना नजर आएगा? एक मोल, ठीक है। यूरिया हमने घोला, घोलने के बाद ना उसका डिसोसिएशन होना है, ना एसोसिएशन होना है, ना उसको टूटना है, ना आयन बनना है, ना जुड़ना है, ना मिलना है, कुछ नहीं होना है। एक मोल बाहर आपने नापा, घोल दिया, घोलने के बाद भी हम क्या देखते हैं? वो एक मोल ही पड़ा हुआ है सॉल्यूशन में। लेकिन NaCl अगर हम डाल दें तो एक मोल अगर मैं बाहर नाप के डाल रहा हूं तो घोलने के बाद क्या होगा? वो टूटेगा, टूटेगा तो एक मोल Na+ बन जाएगा, एक मोल Cl- बन जाएगा। तो टोटल कितने मोल हो गए सॉल्यूशन में जाके? दो मोल हो गए। अब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कौन सी प्रॉपर्टी होती है जो किस पर डिपेंड करती है? नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर डिपेंड करती है। आई ना बात समझ में? इसके पार्टिकल्स कितने हैं? 1 मोल, और इसके पार्टिकल कितने हैं? 2 मोल। ये एक मोल है, ये 2 मोल है, क्या दोनों की प्रॉपर्टी एक जैसी होगी? कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं होगी। तो ये वो चीज है जो फर्क डालती है कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में।
समझ में आई बात? लेकिन इसका हमको पता नहीं चलता, क्यों? क्योंकि बाहर से यूरिया कितना डाल रहा था मैं, 1 मोल, बाहर से NaCl भी कितना डाल रहा था, 1 मोल। तो मुझे क्या दिखता है सामने से कि मैं कितना डाल रहा हूं, 1 मोल यूरिया, 1 मोल NaCl। तो दोनों सॉल्यूशन की कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कैसी होनी चाहिए? मेरे हिसाब से एक जैसी होनी चाहिए, क्योंकि मैं तो 1 मोल और 1 मोल डाल रहा हूं ना। तो जब नंबर ऑफ पार्टिकल सेम है तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी सेम होनी चाहिए, लेकिन ऐसा होता नहीं है। एक्चुअल प्रैक्टिस में क्या होता है कि 1 मोल यूरिया घुल करके 1 मोल यूरिया ही रहता है सॉल्यूशन में, लेकिन 1 मोल NaCl घुल करके कितना बन जाता है, 2 मोल बन जाता है। और अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स ज्यादा हो गए तो इसकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी क्या हो जाएगी, ज्यादा हो जाएगी, क्योंकि सारी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टीज किस पर डिपेंड करती हैं, नंबर ऑफ पार्टिकल्स पर। अगर नंबर ऑफ पार्टिकल्स ज्यादा हो गए तो सब की सब कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी क्या होंगी, ज्यादा। ये चारों प्रॉपर्टी की बात हो रही, एक शब्द में इनको क्या बोल रहा हूं, कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी। ये चीज आपको समझ में आया? ठीक है। तो ये केस होते हैं जब हम अलग अलग तरह के सॉल्यूशन बनाते हैं, ठीक है। तो अगर मैं यूरिया का सॉल्यूशन बनाऊं, इसी तरह ग्लूकोज का सॉल्यूशन बनाऊं, केन शुगर का सॉल्यूशन बनाऊं, सुक्रोज का सॉल्यूशन बनाऊं, तो ये सब के सब ऑर्गेनिक कंपाउंड हैं। इनको आप घोलेंगे, 1 मोल डालेंगे तो घुलने के बाद भी ये क्या रहेंगे, 1 मोल रहेंगे, ठीक है, क्योंकि इनका ना डिसोसिएशन होना है, ना एसोसिएशन होना है, ना आयोनाइजेशन होना है, कुछ नहीं होना। समझ में आई बात? तो जैसा आप डालेंगे, थ्योरेटिकल मेजरमेंट जो आपके पास होगा, घोलने के बाद ऑब्जर्वेशन वाला मेजरमेंट भी उतना ही आएगा। थ्योरेटिकल जितना, ऑब्जर्वेशन के बाद भी उतना। घोलने के बाद जो ऑब्जर्व करेंगे आप वो भी कैसा रहेगा, एक्सपेरिमेंटल वैल्यू भी उतनी ही रहेगी जितना पहले था इनके केस में, ऑर्गेनिक कंपाउंड के केस में। लेकिन अगर आपने गलती से कोई इलेक्ट्रोलाइट डाल दिया, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, स्ट्रॉन्ग वीक, कोई भी इलेक्ट्रोलाइट अगर आपने डाला, तो इलेक्ट्रोलाइट का तो आयोनाइजेशन होता है ना। ऐसी चीज आपने घोली जिसका आयोनाइजेशन हो सकता है, भले 100% होता हो, भले 2% होता हो, कुछ भी, अगर इसका आयोनाइजेशन होगा, ये टूटेगा तो ये जरूर आयन बनाएगा टूट करके। और अगर किसी ने टूट करके आयन बना दिया तो फिर उसके नंबर ऑफ पार्टिकल क्या होंगे, बढ़ जाएंगे, चेंज हो जाएंगे, तो उसकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी क्या हो जाएगी, बदल जाएगी। समझ में आया? और यही चीज अब हमको डिस्कस करना है, और यही चीज है जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पर फर्क डालती है, ठीक है ना। हमारा अभी तक का नॉलेज ये कहता है कि मैं एक मोल एक मोल कोई भी चीज मिलाऊं, किसी भी नेचर का सॉल्यूट मिलाऊं, दोनों के लिए कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कैसी होनी चाहिए, सेम होनी चाहिए। लेकिन अब हम यहां ये देखेंगे कि आप एक मोल एक मोल क्या चीज मिला रहे हैं, कहीं कोई ऐसी चीज तो नहीं मिला दे रहे हैं जो घुलने के बाद टूट जाती हो, है ना। क्योंकि अगर घुलने के बाद वो टूट गई तो फिर उसका कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी भी क्या हो जाएगा, चेंज हो जाएगा, क्योंकि उसके नंबर ऑफ पार्टिकल्स बदल जाएंगे। समझ में आई बात? तो अब हमको ये देखना है कि यहां पर जो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हम सेम समझ रहे थे वो डिफरेंट क्यों हो जाती है। तो आंसर है नंबर ऑफ पार्टिकल्स के चेंज हो जाने की वजह से। तो हमको एक ऐसा फैक्टर चाहिए जो हमको समय समय पर बता दे कि ये चीज जब हम घोलेंगे तो ये कितने पार्टिकल देगा, क्योंकि कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी तो नंबर ऑफ पार्टिकल पर डिपेंड करती है। हम अभी तक चारों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बना चुके हैं ये, ये आप याद रखिएगा, ये जो चार फॉर्मूले आपने बनाए हैं ये सिर्फ तभी लागू होंगे जब आप ऐसी चीज डाल रहे हैं पानी में जिसका ना तो डिसोसिएशन होता है ना एसोसिएशन होता है, ये सिर्फ उसी के लिए वैलिड होगा। याद रहेगा ये फॉर्मूला सिर्फ किसके लिए वैलिड है? Valid only for those solute which does not associate or dissociate। ये ठीक है, जैसे यूरिया, ये नाम याद कर लीजिए, urea, glucose, sucrose, cane sugar, organic compound जितने भी हैं, समझ में आया? तो ऑर्गेनिक कंपाउंड के लिए सिर्फ ये फॉर्मूले एज it is valid होंगे, इसको हम एज it is लगा देंगे, ठीक है ना? यहां तक समझ में आ गई बात? ठीक है। लेकिन अगर हमने इलेक्ट्रोलाइट घोला है, ऑर्गेनिक कंपाउंड के अलावा इलेक्ट्रोलाइट घोला है, तो इलेक्ट्रोलाइट फिर एक मोल तो मैं बाहर से डाल रहा हूं, वो अंदर जाके 2 मोल हो जाएगा, 4 मोल हो जाएगा, 10 मोल हो जाएगा, तो नंबर ऑफ पार्टिकल उसके चेंज हो जाएंगे ना। थ्योरेटिकली तो मैं 1 मोल डाल रहा हूं, लेकिन प्रैक्टिकली हमको जो ऑब्जर्व मिलेगा उसके नंबर ऑफ पार्टिकल वो कैसे होंगे, डिफरेंट होंगे, तो जाहिर सी बात है उसकी क्वालिटेटिव प्रॉपर्टी भी चेंज हो जाएगी, तो फिर ये फॉर्मूले उसके लिए एप्लीकेबल नहीं होंगे। समझ में आया? इसका मतलब है हमारे फॉर्मूले में थोड़ी सी गलती है, है ना। इस फॉर्मूले को डिराइव करते समय हमने ये ध्यान नहीं दिया कि अगर मैं डिफरेंट डिफरेंट पार्टिकल डालूंगा तो फिर उनके लिए कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी बदल जाएगी, और ये हम ध्यान नहीं दिए और फॉर्मूला चारों बना बैठे। ठीक है, तो अब हम फिर से ऐसे कंपाउंड के लिए दोबारा चारों कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिफाइन नहीं करना चाहते, हम ये चाहते हैं कि जो बन गया है उसी में थोड़ा सा सुधार कर लें। समझ में आया? उसी में थोड़ा सा सुधार कर लें ताकि समय आने पर इसके लिए भी लागू हो जाए और समय आने पर इलेक्ट्रोलाइट के लिए भी ये फॉर्मूला लागू हो जाए। ठीक है ना? समझ में आई बात? यहां तक क्लियर है? तो हम इसी फॉर्मूले को दोनों के लिए यूज करना चाहते हैं, ऑर्गेनिक कंपाउंड के लिए भी, नॉन ऑर्गेनिक कंपाउंड के लिए भी, इलेक्ट्रोलाइट्स के लिए भी। तो इसमें हम थोड़ा सा मॉडिफिकेशन करते हैं, और मॉडिफिकेशन करने के लिए एक फैक्टर हमको काम में आता है जिसका हमने नाम दिया है Van't Hoff Factor. क्या नाम रखा है? Van't Hoff Factor. ठीक है, तो अगली हेडिंग आप बनाएंगे Van't Hoff Factor, जिसका नोटेशन हमने बनाया है I, small I, that is Van't Hoff factor. तो पहले हम ये डिस्कस करेंगे कि Van't Hoff Factor निकालते कैसे हैं, आई का कैलकुलेशन कैसे करेंगे, उसके बाद आई का यहां रोल क्या है, आई यूज कैसे होगा ये अपन बाद में देखेंगे। समझ में आ रही बात? हमारे कॉलिगेटिव के फॉर्मूले यही रहेंगे चारों, ये जो आपने पढ़ रखा है, ठीक है। लेकिन इसमें थोड़ा सा एरर क्या है कि ये सिर्फ किसके लिए लागू होगा, जिसका ना तो डिसोसिएशन होता है ना एसोसिएशन होता है। एक मोल डालो तो वो एक मोल ही रहे घुलने के बाद, ऐसी चीजों के लिए ये डायरेक्ट लग जाएगा। लेकिन अगर मैंने वैसी चीज डाली जो एक मोल डालने के बाद 4 मोल हो जाता है पानी में जाके, तो फिर ये नहीं लगेगा। तो इसके लिए हम आई कैलकुलेट करेंगे, ठीक है, और आई को फिर यहां चिपकाएंगे हर एक के साथ, ठीक है। फिर इसको मॉडिफाई कर लेंगे ताकि हमारा फॉर्मूला भी यही रहे, सिर्फ एक एक्स्ट्रा चीज आ जाएगी Van't Hoff Factor. बात समझ में आ रही है? आ रही है यहां तक बात? ठीक है। तो पहले हम क्या सीखेंगे कि आई कैलकुलेट कैसे करते हैं, ठीक है, इसका प्रोसीजर। उसके बाद में हम ये देखेंगे कि आई लगेगा कहां और आई कैसे यूज करना है। आई का यूज बाद में देखेंगे, मॉडिफाइड फॉर्मूले बाद में बनाएंगे। पहले हम सीखेंगे कि ये कैलकुलेट कैसे किया जाता है, अलग अलग चीजों के लिए आई कैसे निकाला जाता है, ठीक है। तो अगली हेडिंग आप देंगे Van't Hoff Factor, ठीक है, हम देंगे Van't Hoff Factor, जिसको अपन स्मॉल I से रिप्रेजेंट करते हैं, ठीक है। For calculation of colligative properties Van't Hoff factor is required, ठीक है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कैलकुलेट करने के लिए, उसको मेजर करने के लिए सबसे कंपलसरी चीज क्या है? Van't Hoff factor. ये चाहिए ही, बिना इसके आप कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी नहीं निकाल सकते, ठीक है। और याद रखिएगा Van't Hoff Factor सिर्फ किसके लिए निकाला जाता है? तो आंसर है सॉल्यूट के लिए। It is defined only for solute, ठीक है। सॉल्यूट के नंबर ऑफ पार्टिकल्स, तो सॉल्यूट के लिए सिर्फ इसको डिफाइन करते हैं, ठीक है। यहां तक समझ में आया?
अच्छा, इसको अपन रिप्रेजेंट किससे कर रहे हैं? Van't Hoff Factor को स्मॉल I से अपन रिप्रेजेंट कर रहे हैं। तो इसका एग्जाम्पल देखिए, जैसे अगर मैं एक मोल यूरिया घोल रहा हूं, ठीक है, और एक मोल NaCl घोल रहा हूं, एक मोल यूरिया या एक मोल NaCl, तो यूरिया के लिए मैं I की वैल्यू ले लूंगा 1, ठीक है। यूरिया के लिए Van't Hoff Factor I की वैल्यू कितना ले लूंगा? 1 लूंगा। और NaCl के लिए Van't Hoff Factor की वैल्यू होती है 2। अब ऐसा क्यों होता है ये हम आगे डिस्कस करेंगे, ठीक है। ये एग्जाम्पल के तौर पर मैंने आपको बताया कि कभी किसी के लिए हम आई की वैल्यू 1 लेंगे, कभी किसी चीज़ के लिए 2 लेंगे, कभी किसी के लिए 3 लेंगे, कभी 4 लेंगे, कभी 5 लेंगे, ऐसे नंबर आई की जगह आते हैं, ठीक है। ये पहले हम डिस्कस कर रहे हैं कि आई निकाल कैसे रहे हैं, बाद में हम देखेंगे कि आई यूज कहाँ करना है, ठीक है ना। अच्छा, आई निकालने के लिए हमारे पास 3 तरह के फॉर्मूले होते हैं, 3। तो पहले मैं तीनों फॉर्मूले लिख के आपको बताता हूं, बाद में उसका शॉर्टकट तरीका हम देखेंगे कैसे हम कैलकुलेट करेंगे, ठीक है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी निकालने के लिए हैं, ये तीनों फॉर्मूले आप नोट कर लीजिए, बाद में मैं इसको शॉर्टकट में यूज करूंगा, शॉर्टकट बना के, ठीक है। पहला फॉर्मूला है observed colligative property divided by theoretical colligative property, ठीक है। ऑब्जर्व्ड और थ्योरेटिकल का क्या मतलब है, जहां भी मैं यूज कर रहा हूं। थ्योरेटिकल क्या चीज है? जो आप मेजरमेंट करके पहले डाल रहे हैं, घोलने से पहले सॉल्यूट का जो मेजरमेंट आपके पास है वो कैलकुलेशन क्या कहलाता है? थ्योरेटिकल कैलकुलेशन, ठीक है। और बाद में आपने घोल दिया, घोलने के बाद जो आपको दिख रहा है, जो आप ऑब्जर्व कर रहे हैं, वो नंबर क्या कहलाएगा? ऑब्जर्व। फिर चाहे वो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हो, चाहे वो मॉलिक्यूलर मास हो, चाहे वो कोई भी चीज हो, ठीक है ना। तो पहला फॉर्मूला हमारा हो गया observed colligative property divided by theoretical colligative property. अगर हम मोलर मास या मॉलिक्यूलर मास के टर्म्स में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी डिफाइन करें तो इसका उल्टा हो जाता है। क्यों होता है वो बाद में अपन देखेंगे। यहाँ क्या हो जाएगा, थ्योरेटिकल मॉलिक्यूलर मास या molar mass divided by observed molecular mass या मोलर मास। यहाँ थ्योरेटिकल डिवाइडेड बाय ऑब्जर्व्ड और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी में ऑब्जर्व्ड डिवाइडेड बाय थ्योरेटिकल, याद रहेगा, एक दूसरे के बिल्कुल उलट हैं ये। और तीसरी चीज, ये फॉर्मूला मैं केमिकल इक्विलिब्रियम से उठा रहा हूं। कौन सा फॉर्मूला है? केमिकल इक्विलिब्रियम का फॉर्मूला यहां पर उठा रहा हूं और इसी से सारी चीजें डिराइव होती हैं फिर, ठीक है। तो ये आपको याद रखना है। That is I हम ऐसे भी कैलकुलेट कर सकते हैं, number of particles after dissociation या एसोसिएशन। टूटेगा तो डिसोसिएशन ले लेंगे, जुड़ रहा होगा तो एसोसिएशन ले लेंगे, डिवाइडेड बाय टूटने से पहले उसका कितना था एसोसिएशन, पार्टिकल कितना था टूटने से पहले, टूटने से पहले या जुड़ने से पहले कितना था, ठीक है। ये और ये चीज मैं केमिकल इक्विलिब्रियम से उठा रहा हूं, ठीक है ना। तो मेन कॉलिगेटिव के दो फॉर्मूले हैं, इसको इलाबोरेट करने के लिए तीसरा फॉर्मूला मैं केमिकल इक्विलिब्रियम से ले रहा हूं, ठीक बात समझ गए यहां तक। अब आते हैं हम टॉपिक पर।
किसी भी सॉल्यूट के लिए Van't Hoff Factor जब हम डिफाइन करेंगे, ठीक है, तो इसके तीन केस बनेंगे। कितने? तीन केस बनते हैं। पहला केस इसका बनेगा एसोसिएशन। नाम से ही पता चल रहा है एसोसिएशन का क्या मतलब होता है। कोई दो मॉलिक्यूल मिल करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बना रहे हैं, एक मॉलिक्यूल, चार मिल करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बना ले रहे हैं। तो जब भी कोई चीज मिल करके कोई चीज बनाएगी तो उसको हम क्या बोलते हैं? एसोसिएशन। इससे भी नंबर फर्क पड़ता है। कैसे फर्क पड़ेगा? मैंने 10 पार्टिकल डाले, 10 पार्टिकल, और 10 में से 3 मिल करके एक बना लिए, 3 पार्टिकल जुड़ गए और एक बना लिए, तो कितने पार्टिकल बचे? 8 पार्टिकल। नहीं समझे? 10 पार्टिकल टोटल डाला था मैंने, उस 10 में से 3 क्या हुए, आपस में जुड़ करके एक पार्टिकल बना लिए, तो एक तो आ गया ना। 3 गायब करिए और वो 3 की जगह क्या लाइए, एक ले आइए। तो 10 में से 3 हटाइए, कितना बचा? 7। उन तीनों ने मिल करके एक बना लिया, तो कितने हो गए अब? 8। तो नंबर ऑफ पार्टिकल घटे कि नहीं घटे? तो ऐसे भी नंबर ऑफ पार्टिकल घट जाते हैं, एसोसिएशन। ठीक है। अच्छा, इसमें आप मुझे बता सकते हैं कि मॉलिक्यूलर मास का क्या होगा? अगर पार्टिकल आपस में जुड़ जा रहे हैं घुलने के बाद, डिसॉल्व होने के बाद, तो उनका मोलर मास या मॉलिक्यूलर मास क्या होगा? ऑब्जर्व्ड की बात कर रहा हूं, थ्योरेटिकल तो पहले हमने नाप लिया। जैसे एक मोल अगर मैं यूरिया ले रहा हूं, एक मोल यूरिया, तो उसका मोलर मास कितना होगा? 60। यूरिया का मास क्या होता है? 60 होता है। जैसे ही आपने घोला और मान लीजिए यूरिया अंदर जाके एसोसिएट करने लग गया, उसके पार्टिकल जुड़ने लग गए, तो मोलर मास का क्या होगा? बढ़ जाएगा कि घट जाएगा? क्या लगता है? एसोसिएट होने से मोलर मास क्या होगा? बढ़ेगा। अरे भाई ये एक पार्टिकल है, इसका अपना कुछ मास होगा, घुलने के बाद ये ऐसे चिपक के दो चिपके और एक बन गए, तो मोलर मास क्या हुआ? बढ़ा कि घटा? बढ़ गया। तो जब भी एसोसिएशन होगा मॉलिक्यूलर मास का क्या होता है? इंक्रीज हो जाता है, याद रहेगा, वेट उसका इंक्रीज हो जाएगा। मोलर मास याद रखो या मॉलिक्यूलर मास याद रखो, इंक्रीज होता है। ठीक है। इसका दूसरा केस बनता है डिसोसिएशन। और डिसोसिएशन क्या चीज है? हमने घोला और घुलने के बाद वो क्या हुआ? टूटने लग गया, आयंस में टूट गया। ठीक है, डिसोसिएशन मतलब समझ रहे हैं, आयोनाइजेशन बोल लीजिए या डिसोसिएशन बोल लीजिए, एक ही मतलब है, टूट जाना। टूटने से मॉलिक्यूलर मास का क्या होगा? ठीक है, ये एक पार्टिकल है, एक पार्टिकल मैंने पानी के अंदर डाला, तो इसका अपना कुछ मोलर मास होगा। पानी के अंदर जाने के बाद ये टूट के दो बन गया, तो इसका मोलर मास और इसका मोलर मास उतना ही रहेगा या कम हो जाएगा?
पहले ये एक पार्टिकल था घोला, तो इसका कुछ मास रहा होगा, ठीक है। घुलने के बाद ये ऐसे दो टुकड़े में टूट गया, दो पार्टिकल बन गए, तो इसका मास पहले जैसे ही रहा कि कम हुआ? कम हो गया, इसका भी कम हो गया। तो डिसोसिएशन के रिजल्ट से क्या होता है, मोलर मास क्या होता है हमेशा कम, एसोसिएशन में मोलर मास हमेशा इंक्रीज होता है। तो Van't Hoff Factor जब हम करेंगे तो हमको तीन केस मिलेंगे। पहला केस एसोसिएशन का हो सकता है, दूसरा डिसोसिएशन का हो सकता है, और तीसरा केस होगा नॉन इलेक्ट्रोलाइट का। नॉन इलेक्ट्रोलाइट मतलब अगर मैं एक मोल डाल रहा हूं तो वो एक मोल ही रहेगा घुलने के बाद, ना उसका डिसोसिएशन होगा ना उसका एसोसिएशन होगा। जितना थ्योरेटिकल आपने देखा है उतने उसका ऑब्जर्व मेजरमेंट भी रहेगा, ठीक है। यहां तक समझ में आया? तो ये तीन तरह के केस Van't Hoff Factor में हमको मिलेंगे, बस यही तीन तरह के केस, ठीक है। फिर से आपको दिखाऊं मैं एसोसिएशन। एसोसिएशन में क्या होता है, जैसे कोई दो मॉलिक्यूल मिल करके एक मॉलिक्यूल बनाने लग जाएंगे, दो मॉलिक्यूल मिल करके एक मॉलिक्यूल बनाने लग जाएंगे, एसोसिएशन, ठीक है। डिसोसिएशन में क्या होगा, मैंने ये एक मॉलिक्यूल डाला, घुलने के बाद ये आयन में टूट जाएगा, A++ B-। ठीक है। एक डाला था, दो बन गए, डिसोसिएट हो गए, ठीक है। और नॉन इलेक्ट्रोलाइट का क्या मतलब है, अगर मैं A डाल रहा हूं पानी के अंदर तो वो पानी के अंदर डिसॉल्व होने के बाद A ही देगा, ना वो टूट के दो बनेगा और ना जुड़ के एक बनेगा, ठीक है। जितना डालोगे उतना ही मिलेगा, थ्योरेटिकल ऑब्जर्वेशन, ठीक है। ये इसका मीनिंग हो गया। यहां तक समझ में आया? अच्छा, इसके लिए अब मैं I define करता हूं। यहां देखिए, अगर नॉन इलेक्ट्रोलाइट हम डाल रहे हैं, यानी जितना आप पहले डाल रहे हैं घुलने के बाद भी वो उतने ही पार्टिकल हैं, ना कम हो रहा है ना ज्यादा हो रहा है, तो ऐसी चीजों के लिए Van't Hoff Factor I की वैल्यू हम 1 लेते हैं। क्या लेंगे? 1 लेंगे, ठीक है। किसी ऐसी चीज को डाला जिसका डिसोसिएशन हो जाता है, आयोनाइजेशन हो जाता है, यानी एक डाल रहा हूं तो वो दो बन जा रहा है, टूट के दो पार्टिकल हो जा रहा है, तो ऐसी चीजों के लिए हम Van't Hoff Factor की वैल्यू हमेशा 1 से ज्यादा लेंगे। हमेशा आप देखेंगे 1 से बड़ी वैल्यू आएगी, ठीक है ना। और कोई एक हम पार्टिकल डाल रहे हैं और वहां दो पार्टिकल तीन पार्टिकल मिल करके एक पार्टिकल बन जा रहे हैं, तो ऐसी चीजों के लिए Van't Hoff Factor आप देखेंगे हमेशा लेस देन 1 आएगा, लेस देन 1, ठीक है। ये समझ में आया? ठीक है। अब ये देखिए, अलग अलग केस हम डिस्कस कर रहे हैं कि ऐसा क्यों होता है, क्यों इसके लिए आई की वैल्यू 1 आती है, इसकी मोर देन 1 आती है, इसकी लेस देन 1 आती है, ठीक है। अब वन बाय वन हम सारे केस डिस्कस कर रहे हैं। ले रहा हूं मैं डिसोसिएशन।
ठीक है, क्या ले रहे हैं case number first? Dissociation. Dissociation में देखिए, अगर हम ए मॉलिक्यूल पानी में घोल रहे हैं तो ये जा करके हमको एन मॉलिक्यूल्स देने वाला है, आयंस में टूट जाएगा। एक मोल डाल रहा हूं तो वो अपने आयन बना रहा है, एक पार्टिकल डाल रहा हूं तो टूट के दो पार्टिकल हो जा रहा है। समझ में आ रहा है? तो मैंने एक मोल डाला तो उसने हमको कितना दिया? एन पार्टिकल्स दिया, एन आयंस दिया, यानी एक से मुझे कितना मिल रहा है? एन। कितना मिल रहा है? डिसोसिएशन हो रहा है ना, हमने एक डाला तो ये टूट के आयंस में आ गया। अब ये कुछ भी हो सकता है, दो आयन में टूटे, चार आयन में टूटे, 50 आयन में टूटे, तो एक से मुझे कितना मिल रहा है? एन मिल रहा है ना, एक से एन मिल रहा है। ठीक है, अब आपने केमिकल इक्विलिब्रियम में एक फॉर्मूला पढ़ा था, ठीक है, मैं छोटा सा उसका आप क्लू दिखाता हूं ताकि आपको समझ में आ जाए। ये मैं ले रहा हूं रिएक्टेंट और बाद में ये बन रहा है प्रोडक्ट। ठीक है, यहां मैं एक ले रहा हूं तो एक में से ये टूटा, डिसोसिएट हुआ, और डिसोसिएट होके क्या बना? ये बना। एक में से कितना डिसोसिएशन हुआ? एन। एक में से कितने पार्टिकल बने? एन पार्टिकल। ठीक है, तो आपने इसका छोटा सा डेरिवेशन किया था केमिकल इक्विलिब्रियम के चैप्टर में कि जब टाइम जीरो होता है तो ये कितना होता है? 100%। 100% को मैं 1 लिख देता हूं फिलहाल के लिए, और ये कितना होता है? 0%। जब इक्विलिब्रियम आ जाता है, यानी जब टाइम टी हो जाएगा, इक्विलिब्रियम आ जाएगा, ये टूट करके ही ना ये बन रहा है, तो इसमें से मान लेते हैं डिसोसिएशन कितना हुआ? अल्फा, अल्फा टूटा, तो ये कितना बनेगा? अल्फा। जितना इधर टूटेगा इसमें ये उतना ही ना बनेगा। अगर ये 20% टूटा है तो ये 20% ही बनाना, समझ में आया? तो इसमें से अल्फा डिसोसिएट हुआ तो ये कितना बना? अल्फा। अब एक से ये कितना बनता है? एन पार्टिकल, तो एक से कितना बनेगा? एन अल्फा बनेगा, एन अल्फा। अभी अभी मैंने आपको आई का एक कैलकुलेशन लिखाया था, number of particles after dissociation divided by number of particles before dissociation. समझ में आया? तो यहां पर मैं वो फॉर्मूला लगा रहा हूं, अब मैं उसको लिख नहीं रहा हूं ना, उसको मैं लिख नहीं रहा हूं। Number of particle after dissociation, dissociation होने के बाद उस सॉल्यूशन में कितने पार्टिकल बचे, कितने बचे? सपोज ये 20% टूटा है, ये 20% टूटा है, तो ये 20% ही बना होगा ना, बना ना। तो अगर ये 20% टूटा है, ये सॉल्यूशन में 20% बन के आ गया, ये कितना बचा है अभी? 80% बचा है। तो उस सॉल्यूशन में 80% ये होगा, ये है 80% बचा हुआ, और 20% ये होगा। तो डिसोसिएशन के बाद नंबर ऑफ पार्टिकल्स कुल कितने बचे? 80% तो ये बचा और 20% ये बचा, तो टोटल कितने हो गए? हो गए ना 100%। ठीक है, तो पार्टिकल्स आफ्टर डिसोसिएशन कितना हो गया?
particles after dissociation कितना हो गया? This is 1 minus alpha और प्लस एन अल्फा बचे, टोटल जोड़ दिए 80% और 20%, डिसोसिएशन होने के बाद इतना ही ना बचे सॉल्यूशन में। डिवाइडेड बाय क्या था भाई? Particles before dissociation. Dissociation होने से पहले ये कितना था, टूटने से पहले कितना था? 100%। 100% मतलब 1, टूटने से पहले ये था 1। और इसी का रेशियो क्या कहलाता है? आई। भाई number of particles after dissociation, number of particles before dissociation, इसी का रेशियो क्या कहलाता है? आई कहलाता है। और इसी को, आई को आपने देखा हमने क्या लिखा, Theoretical molar mass divided by observed molar mass लिखा आपने। ये चीज जब हम केमिकल इक्विलिब्रियम पढ़ते हैं तो ये डेरिवेशन इसी के लिए आता है, theoretical molar mass divided by observed molar mass. Chemical equilibrium में एक जगह आता है, तो मैं उसका डेरिवेशन नहीं बता रहा, मैं सिर्फ ये बता रहा हूं कि यही क्वांटिटी क्या है, आई, ये भी और ये भी। तो इसको मैं यहां भी लिख सकता हूं, एक ही चीज है। This is theoretical molar mass divided by observed molar mass is equal to number of particles after dissociation, number of particle before dissociation, और यही रेशियो क्या है, आई। आई देखिए आपने लिखा है theoretical molar mass divided by observed molar mass, और यही आई है, यही आई है, तो हम इसको क्या लिख देंगे, आई। इसी को क्या लिख दिए, आई। समझ आया? ये बन गया हमारा आई का फॉर्मूला। तो फॉर्मूला क्या मिला, theoretical molar mass divided by observed molar mass. क्या बचा, इसको मैं शॉर्ट आउट कर रहा हूं, 1 तो नीचे का हटा दूं, कोई मतलब नहीं, ठीक है ना, किसी भी चीज को 1 से डिवाइड करेंगे वही नंबर आएगा, ठीक है। अब देखिए इसको हम क्या कर रहे हैं, this is 1 plus, इसको पहले लिख रहा हूं, इसको बाद में लिख रहा हूं, तो ये हो गया n alpha minus alpha, alpha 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 common चला गया, क्या बचा n minus 1, alpha common निकल गया, so this is n minus 1 alpha. समझ आया, 1 प्लस n minus 1 alpha. थोड़ा सा इसको बड़ा लिख देता हूं मैं, कितना आया भाई, 1 प्लस n minus 1 alpha, और यही क्या चीज है, आई। सो आई का फॉर्मूला क्या बन गया, 1 प्लस n minus 1 alpha. किसके केस में, डिसोसिएशन के केस में। याद आया, ये आपने किया है केमिकल इक्विलिब्रियम में, ठीक है ना, ठीक है। This is our formula, और यही रेशियो क्या कहलाता है, आई कहलाता है, ठीक है। तो ये हमारा डिसोसिएशन का फॉर्मूला बना। हो गया भाई, यहां तक बात समझ आया आपको, ठीक है। नोट करेंगे जल्दी से इसको।
ठीक है, इसके बाद अब हम डिसोसिएशन का केस स्टार्ट कर रहे हैं। ये तो डिसोसिएशन के लिए फॉर्मूला बनाया हम, ठीक है। अच्छा, इसमें अब ये चीजें समझ लीजिए, यहाँ अल्फा क्या चीज है, अल्फा मतलब क्या होता है? अल्फा is answer है this is degree of dissociation बोलिए या आयोनाइजेशन बोलिए, एक ही चीज है। अल्फा क्या चीज है? Degree of ion. What is degree of ionization? जैसे मैं 100% एक रिएक्टेंट ले रहा हूं और उसको जैसे ही पानी में घोला 70% डिसोसिएट हो गया, आयोनाइज हो गया। कितना परसेंट? 70%, यानी 100 में से कितना टूट रहा है वो 70%। तो उसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन या डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन कितना हो गया? 70। क्या हो गया? 70। ठीक है ना, याद रहेगा डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन। आयोनाइजेशन और डिसोसिएशन इसमें थोड़ा सा डिफरेंस होता है, लेकिन फिलहाल अभी के लिए हम क्या कह सकते हैं, दोनों एक ही चीज है। ठीक है ना। हमने किसी भी चीज को घोला पानी में, इसको घोला, ये डिसोसिएट हो गया, टूटा अपने आयंस में, टूटा ना अपने आयंस में, तो 100% में से जितना परसेंट ये डिसोसिएट होगा, टूटेगा, आयन बनेगा जितने, उसी को हम बोलेंगे इसकी डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन। ठीक है। या वन में वन की अगर बात की जाए, ये तो परसेंटेज की बात हो गई ना, 100% से 70% बना, तो 70 क्या हो गया इसका डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन या डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। ठीक है, इसी चीज को हम देखिए कैसे निकालेंगे। 1 से ये कितना टूटा, n। ठीक है, तो उसी 70% को अगर मैं पार्टिकल्स में बताना चाहूं, 1 के रेस्पेक्ट में बताना चाहूं कि एक मोल में कितना डिसोसिएट हुआ, तो क्या बोल देंगे उसी को, डिवाइडेड बाय 100 कर दीजिए। 70 आउट ऑफ 100 कितना हो गया, 0.7। तो 1 में से कितना टूटता है, 0.7। और 100% परसेंटेज में बोलेंगे तो 100% में 70%, और 1 में से कितना, भाई ये 100 में 70 है, 100 में 70 टूटता है, तो 1 में कितना टूटेगा, 100 इधर आ गया, 70 आउट ऑफ 100 यानी 0.7। तो 100 में 70%, 100 में 70, तो 1 में कितना, 0.7। ठीक है, ये इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन होगा या आयोनाइजेशन होगा। ठीक है, यहां जो n हम यूज कर रहे हैं, n क्या चीज है, n समझ लीजिए, क्योंकि मैं एक बार यहां बता रहा हूं, बाद में नहीं बताऊंगा। n क्या चीज है, n देखिए क्या है, एक से जितने आयंस बनते हैं, एक मॉलिक्यूल से जितने आयन बनेंगे वही नंबर क्या कहलाएगा। जैसे मैं अगर NaCl का एक मॉलिक्यूल डाल रहा हूं, NaCl का एक मॉलिक्यूल डाल रहा हूं, और उस एक मॉलिक्यूल से कितने आयन बन गए, Na+ और Cl- दो आयन बने, तो एक मॉलिक्यूल से जितने आयन बनते हैं वाटर के अंदर, उसी के नंबर क्या कहलाता है, N कहलाता है। तो N क्या चीज है, N क्या चीज है बोलिए, number of ions from One molecule. एक मॉलिक्यूल से जितने आयन मिलते हैं उसी का नंबर क्या कहलाता है? एन कहलाता है। ठीक है, तो एन आपको याद रहेगा। एक मॉलिक्यूल से या एक मोल से जितने आयन मिल रहे हैं, एक से जितने आयन बनेंगे उसी को क्या बोल देंगे? एन। जैसे कोई चीज एक मॉलिक्यूल हमने लिया, उससे 4 आयन बन रहे हैं, तो एन कितना हो गया? 4 हो गया, सीधी सी बात। तो एक से जितने आयन बन रहे होंगे, एक से याद रखिएगा, बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं, एक से जितने आयन बनेंगे वो कहलाता है एन। दो से जितने बनेंगे वो एन नहीं होगा, आपको एक से बनाना पड़ेगा। ठीक है, ये एन है। ठीक बात, यहां तक हो गया, ये समझ में आया डिसोसिएशन का केस। अब इसमें पहला मैं स्टार्ट कर रहा हूं, केस नंबर फर्स्ट ले रहा हूं डिसोसिएशन में। पहला हम डिस्कस करते हैं नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए। नॉन इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है, नॉन इलेक्ट्रोलाइट किसको बोलते हैं?
पानी में
जो पानी में घुलने के बाद उनका आयोनाइजेशन नहीं होता, डिसोसिएशन नहीं होता, वो क्या कहलाते हैं? नॉन इलेक्ट्रोलाइट कहलाते हैं। मोस्टली ये ऑर्गेनिक कंपाउंड होते हैं। ठीक है, mostly they are organic compound. जैसे एग्जाम्पल यूरिया हो गया नॉन इलेक्ट्रोलाइट, इसी तरह से ग्लूकोज हो गया, इसी तरह से सुक्रोज हो गया, इसी तरह से केन शुगर हो गया, एटसेट्रा। ठीक है ना? ठीक है, यानी ये ऑर्गेनिक कंपाउंड जब भी पानी में डिसॉल्व किए जाएंगे तो ये घुल तो जाएंगे, डिसॉल्व हो जाते हैं। जैसे अगर मैं एक मोल यूरिया या एक मोल ग्लूकोज घोलूं, ग्लूकोज आप लोग खाते हो ना पाउडर, डिहाइड्रेशन दूर करने के लिए अपन ग्लूकोज पाउडर घर में यूज करते हैं। तो जब आप ग्लूकोज को पानी में डालते हो, घुलता है कि नहीं घुलता? डिसॉल्व हो जाता है, लेकिन वो नमक की तरह टूट के आयन नहीं बनाता घुलने के बाद, तो डिसॉल्व तो हो जाता है। ठीक है, they dissolve but not ionizes into water. ठीक है, घुल तो जाता है लेकिन इनका आयोनाइजेशन नहीं होता। आयोनाइजेशन मतलब टूटता नहीं, डिसोसिएशन नहीं होता। अगर इनका डिसोसिएशन नहीं होता, ये आयोनाइज नहीं होते, तो इनका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कितना होगा? ये डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन कितना होगा? अगर नहीं टूट रहे हैं भाई, एक मोल आपने ग्लूकोज डाला तो वो घुलने के बाद कितना मोल रहेगा? एक मोल ही रहा ना, तो यानी उसका डिसोसिएशन हुआ क्या, आयोनाइजेशन हुआ क्या? नहीं हुआ। अगर उसका आयोनाइजेशन नहीं हुआ, नहीं टूटा आयन में, तो उसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन या आयोनाइजेशन कितना होगा? जीरो। नहीं टूट रहा तो कितना होगा? जीरो। ठीक है, तो इसके लिए हम डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कितना यूज करेंगे?
जीरो, नहीं टूट रहा। आयोनाइजेशन का डिग्री कितना हो गया? जीरो। अच्छा, अगर इसके लिए डिग्री ऑफ आयोनाइजेशन जीरो हो गया, नहीं टूटता, तो आई की वैल्यू कितनी होगी? तो अल्फा जीरो पुट करिए अपने फॉर्मूले में, ठीक है। वैसे भी आपको ये समझ में आना चाहिए, यहां पुट करिए अल्फा जीरो, तो कितना हो गया? I is equal to 1, ठीक है। तो इसके लिए हम Van't Hoff Factor I की वैल्यू कितनी लेंगे? 1 लेंगे। इसीलिए मैंने वहां डिस्कस किया था शुरू में कि जितने ऑर्गेनिक कंपाउंड हम पढ़ेंगे Van't Hoff Factor की वैल्यू कितनी होगी? होगी 1। इसका दूसरा पहलू समझिए, देखिए देखिए, हाँ ये ऑर्गेनिक कंपाउंड्स हैं, यानी टूटते नहीं पानी में जाके, है ना। अगर नहीं टूटते तो थ्योरेटिकली अगर एक मोल है, थ्योरेटिकली कितना था घोलने से पहले? एक मोल ग्लूकोज, डिसॉल्व करने के बाद आपको ऑब्जर्व्ड वैल्यू कितनी मिलेगी? एक मोल की दो मोल की आधा मोल, कितना मिलेगा? एक मोल ही मिलेगा ना। क्यों? क्योंकि इसका डिसोसिएशन नहीं हो रहा। तो थ्योरेटिकल वैल्यू जो थी आपके पास, डिसॉल्व करने के बाद ऑब्जर्व्ड वैल्यू भी क्या आएगी? वही आएगी। और observed colligative property divided by theoretical colligative property क्या चीज है? Van't Hoff factor I. तो ऑब्जर्व्ड भी वही मिला जो थ्योरेटिकल था, तो सेम डिवाइडेड बाय सेम कितना आता है? 1। इसलिए आई की वैल्यू कितनी हो गई? फिर से सुनिए, हमने एक मोल ग्लूकोज लिया, उसका कुछ मोलर मास होगा 180 ग्राम पर मोल होगा, इसको पानी में डिसॉल्व कर दिया तो मोलर मास चेंज हुआ कि नहीं हुआ? बढ़ा कि घटा? नहीं होगा ना, क्योंकि मोलर मास कब घटता बढ़ता है? जब एसोसिएशन हो तो मोलर मास बढ़ जाता है और डिसोसिएशन हो तो मोलर मास कम हो जाता है। लेकिन ना यहाँ एसोसिएशन होता है ना डिसोसिएशन, इसका आयोनाइजेशन तो होता ही नहीं है, ना ये चिपकेगा ना ये टूटेगा। तो मोलर मास कैसा रहेगा घुलने के बाद? वही रहेगा जो पहले आपने निकाला था। तो theoretical molar mass, observed molar mass दोनों कैसे हो गए? बराबर हो गए। और theoretical molar mass divided by observed molar mass क्या होता है? Van't Hoff factor I. दोनों सेम है तो कट के कितना आएगा? 1। तो वैसे भी 1 आया, फॉर्मूले में रखने से भी 1 आया, हर लिहाज से समझ में आया आपको ये, ठीक है। तो याद रखेंगे जहां ये नाम देखेंगे, अब वो क्वेश्चन में ये नहीं बोलेगा कि आप एक मोल यूरिया घोल रहे हैं 1 लीटर पानी में तो आई की वैल्यू 1 होगी या 1 से ज्यादा ले लीजिए। आई की वैल्यू वो नहीं डिस्कस करेंगे, आई के बारे में तो वो बताएगा भी नहीं क्वेश्चन में। वो सिर्फ ये लिखेंगे कि 1 mole urea is dissolve in 1 litre water, 1 kg water, 1 litre water, जो भी, ठीक है। तो नाम देख के कि यूरिया घुल रहा है, उसके लिए फट से दिमाग में क्या दौड़ना चाहिए कि यूरिया क्या चीज है? Non electrolyte. और नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए हम आई कितना लेते हैं? 1। तो ये हमको लेना है, वो क्वेश्चन में नहीं बताएंगे कभी, ठीक है। तो ये नाम देख के आपको समझ में आ जाना चाहिए कि they are non electrolyte compound, non electrolyte solute, और हमको उसके लिए आई की वैल्यू 1 लेनी है। ठीक बात, यहां तक समझ में आ गया, ठीक है। चलिए दूसरी क्वांटिटी हम डिस्कस कर रहे हैं, इलेक्ट्रोलाइट।
सबसे पहले इलेक्ट्रोलाइट कहते किसको है? इलेक्ट्रोलाइट जिसको हम डिसॉल्व करें और उसका आयोनाइजेशन हो जाए। डिसॉल्व करने से क्या हो जाए? आयोनाइजेशन हो जाए, which can ionizes into water। जिसका आयोनाइजेशन हो जाता है उसको हम क्या बोलते हैं? इलेक्ट्रोलाइट। इलेक्ट्रोलाइट याद रखिएगा उसी को बोलते हैं जिसके आयन बनते हैं। जिस पार्टिकल का, जिस कंपाउंड का आयन नहीं बनता उसको नॉन इलेक्ट्रोलाइट, और जो घोलने के बाद आयन दे देता है वो क्या कहलाता है? इलेक्ट्रोलाइट। भले ये 1% टूटे, भले ये 99% टूटे, समझ में आई बात? 0.1% भी टूटा है तो उसको इलेक्ट्रोलाइट बोलेंगे, और 99.9% तक भी टूट गया है तो भी वो इलेक्ट्रोलाइट है। अब ये रेंज समझ रहे हैं, 0.1% से लेके 99.9% तक, इसके बीच में कितनों परसेंट टूटा है तो इलेक्ट्रोलाइट है। ठीक है, यानी घुलने के बाद जिसने आयन दिया, अब भले 0.1% आयन दिया या 99% आयन दिया, हमारे लिए वो क्या है? इलेक्ट्रोलाइट है। ठीक बात, ये समझ में आया? जिसका आयोनाइजेशन हो जाता है उसको इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। अब इलेक्ट्रोलाइट बहुत टाइप के होते हैं, जिसमें सबसे पहला टाइप मैं बना रहा हूं strong electrolyte. Strong electrolyte, strong शब्द जिसके लिए भी आएगा उसका क्या मतलब होगा? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट मतलब जिसका आयोनाइजेशन 100% हो जाता है, यानी आपने एक मोल डाला है, 100 ग्राम डाला है, तो पूरा का पूरा 100 ग्राम क्या होगा? टूट जाएगा आयन में, एक भी परसेंट नहीं बचेगा, 100% उसका डिसोसिएशन होता है। ठीक है, strong electrolyte means which ionized 100% into its ions। ठीक है, 100% लिखिए या कंप्लीटली लिखिए, which ionized completely या 100% into ions। ठीक है, अब बताइए अगर ये चीज पानी में घुलने के बाद 100% आयोनाइज्ड हो जा रही है, 100% टूट जा रही है, कंप्लीटली डिसोसिएट हो जा रही है, तो इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कितना होगा? अल्फा, अल्फा कितना होगा? कितने परसेंट टूट रहा है? 100% टूट रहा है ना, तो इसी को क्या बोलते हैं? Degree of dissociation. तो इसका अल्फा कितना हो गया? 100% हुआ। और परसेंटेज अगर मैं नहीं बताना चाहता हूं, सिर्फ नंबर बताना चाहता हूं, तो परसेंटेज की जगह क्या लिखते हैं? 1/100। तो 100 डिवाइडेड बाय 100 कितना हो गया? 1। समझ में आई बात? ठीक है, तो जो 100% टूटेगा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट, जो 100% टूटेगा उसका अल्फा का वैल्यू कितना हो जाएगा? 1। अल्फा की वैल्यू 1 हो जाएगी, तो यहां अल्फा की वैल्यू 1 पुट करेंगे, पुट करिए, अल्फा की वैल्यू 1 हो गई तो आई कितना हो गया बोलिए, 1 प्लस n minus 1 into 1 होगा। अल्फा 1 पुट कर दीजिए, ठीक है, तो कितना आएगा n। तो आई की वैल्यू क्या चीज हो जाएगी, Direct n। n क्या चीज था, आंख खोल के बैठो, आंख खोल के, ठीक है। n क्या चीज था, what is n, how many number of ions given by one molecule. समझ में आया? एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल, एक मॉलिक्यूल जितने आयन देगा वही नंबर क्या कहलाएगा, n। तो हमने NaCl डाला, NaCl एक पार्टिकल, एक मॉलिक्यूल NaCl का डिसॉल्व किया, उसने एक Na plus एक Cl minus दिया। एक मॉलिक्यूल से कितने आयन बने, दो आयन बने, तो नंबर ऑफ n कितना हो गया, 2। और जो n होगा वही क्या होगा, I। तो I भी कितना ले लेंगे आंख बंद करके, 2। जो n आएगा, जितने नंबर ऑफ आयंस टूट रहे हैं, एक मॉलिक्यूल से जितने नंबर ऑफ आयंस बन रहे हैं, उसी को क्या बोल देना, I, आंख बंद करके। किसके लिए, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के लिए। याद रहेगा आपको, याद रहेगा कि नहीं? अब स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के एग्जांपल्स मैं लेता हूं, ये चीज आपको याद करनी पड़ेगी, ठीक है। हालांकि केमिकल इक्विलिब्रियम में सब आपने कर रखा है। छोटी सी चीज देखिए, नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए जब हम डिस्कस कर रहे थे, आई की वैल्यू कितनी आती है, 1 आती है। तो इस केस में थ्योरेटिकल मोलर मास और ऑब्जर्व्ड मोलर मास दोनों कैसे हो जाएंगे भाई? Theoretical molar mass divided by observed molar mass क्या होता है, आई। और आई कितना हो गया, 1। तो दोनों का रेशियो 1 है, तो दोनों आपस में कैसे हो जाएंगे, ऑब्जर्व्ड कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी और थ्योरेटिकल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी दोनों कैसे हो जाएंगे, सेम, ठीक है। तो यहां पर आप नोट कर लीजिएगा, theoretical molar mass is equal to observed molar mass और observed colligative property is equal to theoretical colligative property, दोनों बराबर होती हैं इस केस में, ठीक है। अब अपन यहां पर आ रहे हैं, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का एग्जांपल देखिए ना क्या क्या है। तो इसके अंदर मैं एग्जांपल ले रहा हूं, इसी के अंदर लिखिएगा, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के अंदर एग्जांपल्स ले रहा हूं। पहला स्ट्रॉन्ग एसिड, और ये चीज आपको याद करनी पड़ेगी, दो चार एसिड के नाम, ठीक है। और ये सब आपने केमिकल इक्विलिब्रियम में पढ़ा है ना, strong acid, strong base, weak acid, weak base, सब आपने कर रखा है। स्ट्रॉन्ग एसिड जैसे कुछ एग्जांपल यहाँ कोट करता हूं मैं, HCl हो गया, और बोलिए HNO3 हो गया, और H2SO4 हो गया और HClO4 हो गया, एटसेट्रा, हाइपोक्लोरिक एसिड। ठीक है, ये सब के सब क्या है? हाँ, क्या लग रहा है इसके सामने? स्ट्रॉन्ग। और जितने भी स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट होते हैं उसके लिए आई की वैल्यू कितनी होती है? जितना एन आता है। और एन क्या चीज है? एक मॉलिक्यूल से जितने आयन बनते हैं सॉल्यूशन में वही एन होता है। जो एन होगा वही क्या हो जाएगा? आई। तो यहां पर एन कितना होगा सबके लिए, यानी ये घुलने के बाद जितने आयन देंगे वही एन होगा, और जो एन होगा वही Van't Hoff Factor हो जाएगा। ठीक है, तो इनके लिए अपन अब डिसाइड करते हैं HCl पानी में डूब करके कितना आयन देगा, कितने आयन देता है ये? कितने देता है? दो देता है। कौन कौन से? एक H plus और एक Cl minus. तो दो दिया, तो एक मॉलिक्यूल से कितना मिला आयन? दो। एक मॉलिक्यूल से जितना आयन मिलता है उसी को अपन क्या बोलते हैं? बोलिए, एक मॉलिक्यूल से जितने आयन मिलते हैं उसी को क्या बोलते हैं? N। और जो N होता है वही क्या हो जाएगा? Van't Hoff factor. N समझ में आ रहा है किसको बोलते हैं? बार बार मैं रिपीट कर रहा हूं, N का समझना बहुत जरूरी है। N क्या चीज है? एक मॉलिक्यूल से जितने आयन बनते हैं वही N कहलाता है। तो एक मॉलिक्यूल घोला कितने आयन बने? दो, यही N है। और स्ट्रॉन्ग के केस में जो N होता है वही क्या होता है? Van't Hoff factor. ठीक है ना। ये घुल करके कितना आयन देगा? HNO3। कितने? H plus और NO3 minus, कितने आयन हुए? दो। तो इसने भी दो आयन दिया तो N कितना हो गया? 2। तो I की वैल्यू डायरेक्ट 2। H2SO4 बोलिए कितने आयन देगा ये? 2H plus, 2 H plus और एक SO4 2 minus. नहीं समझे? करके देखिए, करके देखिए। H2SO4 को जब हम तोड़ेंगे तो 2H plus और SO4 2 minus, कितने आयन हो गए? ये था एक, और एक से कितने मिल गए? दो और एक तीन। तो एक से जितने मिलते हैं उसी को अपन क्या बोलते हैं? N। और यहां जो N होगा वही क्या होगा? I। समझ में आया? तो H2SO4 से कितने आयन बनते हैं भाई? तीन बनते हैं। ठीक है। हाइपोक्लोरिक एसिड HClO4 से एक H plus बनता है और Cl4 minus, कितने बने? दो। तो इससे भी दो मिलेगा, तो N की वैल्यू 2 हो जाएगी, I की वैल्यू 2 हो जाएगी। ये चीज समझ में आया आपको या नहीं आया? आया। तो ये एसिड देख के आपको समझ में आना चाहिए कि ये कितने आयन देगा डिसॉल्व होने के बाद। ठीक है ना, समझ में आ रहा है? आई कैसे निकाल रहे हैं? अभी सिर्फ हम आई का कैलकुलेशन सीख रहे हैं, आई निकालते कैसे हैं, बाद में हम सीखेंगे आई लगाएंगे कैसे, कहां लगाएंगे, उसका यूज कहां है। ठीक है, दूसरा एग्जांपल मैं ले रहा हूं, Strong base. Strong base जैसे NaOH, KOH and barium hydroxide etcetera. पूरी लिस्ट आपके पास है, आप चेक कर सकते हैं, ठीक है। This is strong base, ठीक है। ये भी क्या है? Strong electrolyte. हम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के अंदर ये सब एग्जांपल कर रहे हैं ना, ठीक है। अब इसके लिए भी N की वैल्यू क्या होगी? एक मॉलिक्यूल से जितने आयन मिलेंगे वही N होगा, और यहां जो भी N होता है उसी को क्या ले लेते हैं? I। तो आप बता सकते हैं NaOH dissolve होकर के कितने आयन देगा? कितने? दो। कौन कौन से? Na plus OH minus. तो दो आयन दे रहा है, जितने आयन देता है एक मॉलिक्यूल वही क्या होता है? N, और यहां वही क्या है? I, ठीक है। KOH के केस में दो, BaOH2 के केस में तीन की दो। बोलिए बोलिए बोलिए, अगर आपको आयन निकालने नहीं आ रहे तो क्या मतलब, 11वीं क्या किए? बोलिए कितने देगा? तीन देगा। कौन कौन से? Ba plus एक और OH 2OH minus होगा भाई, ये 2OH हो जाएगा, 2OH minus और एक Ba plus होगा ना, टोटल कितने हो गए? तीन। तो ये तीन देगा। तो जितने आयन दे रहा है एक मॉलिक्यूल वही N, और स्ट्रॉन्ग के केस में जो N होता है वही I हो जाता है, ठीक है। ये हो गया हमारा स्ट्रॉन्ग बेस। तीसरी चीज हम ले रहे हैं सॉल्ट। इस दुनिया में जितने भी टाइप के सॉल्ट होते हैं सब के सबको हम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट मानते हैं। जितने भी टाइप के सॉल्ट हैं, सॉल्ट में कोई कैटेगरी नहीं है कि कोई वीक सॉल्ट है, कोई स्ट्रॉन्ग सॉल्ट है, कोई मॉडरेट है, कोई कुछ है। आई ना बात समझ में? जितने भी टाइप के सॉल्ट हम जानते हैं हमको उसको क्या ट्रीट करना है, they all are strong electrolyte, ठीक है, ठीक है। स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट बोल देने का मतलब उनका आयोनाइजेशन कितना होगा? 100%, ठीक है ना। तो तीसरा एग्जांपल मैं इसमें ले रहा हूं, ऑल टाइप्स ऑफ सॉल्ट, हर तरह के सॉल्ट, ठीक है। जैसे कोई एग्जांपल सॉल्ट का, आप लोग का फेवरेट NaCl, और कुछ KCl तो एक ही चीज हो जाएगी फिर, ठीक है ना। और कुछ ये ले लेते हैं Na2SO4, ठीक है ना। एक और मैं आपको दिखाता हूं K4FeCN6, ये कोऑर्डिनेट कंपाउंड है, कोऑर्डिनेट सॉल्ट है, ठीक है। This is potassium ferrocyanide, potassium ferrocyanide, ठीक है, ये सॉल्ट है। और जितने भी सॉल्ट आप लिख सकते हैं, जितने भी सॉल्ट आप जानते हैं, हर एक सॉल्ट के लिए यही नियम लागू होगा, ठीक है। सबको हम स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट ट्रीट करेंगे। इसका मतलब है एक मॉलिक्यूल जितना आयन देगा उसी को हम क्या मान लेंगे, आई।
ठीक है ना। तो NaCl कितना देता है घुलने के बाद? 2। तो इसके लिए N की वैल्यू कितनी हो गई? 2, और जो N वही I, ठीक है ना, स्ट्रॉन्ग के केस में। बात समझ में आ रहा है? Na2SO4 कितने देगा? 3 की 2? बोलिए बोलिए, रिएक्शन करना नहीं आता आपको, है ना, ज्यादा दिक्कत होता है यहाँ, लिख लीजिए फौरन, लिख करके बताइए। Na2SO4 टूटेगा तो क्या बनेगा? ये बनेगा 2Na plus SO4 minus 2 minus. तो एक से कितना बना? 3 बना, और एक से जितना बनता है उसी को क्या बोलते हैं? N। एक से जितने आयंस बनते हैं उसी को क्या बोलते हैं? N। और जो N होता है वही क्या है यहाँ? I। आई ना बात समझ में? तो इसके लिए कितना हो गया? 3। इसका बता सकते हैं कितना होगा? कितना होगा? देखिए, this is K4 FeCN6, ये टूटता है 4K plus K plus K plus K plus K plus, 4 potassium ion मिलता है, और ये पूरा कंपाउंड एक साथ, क्योंकि ये कोऑर्डिनेट कंपाउंड है, ये -4, एक आयन इसका बनता है। ये नहीं टूटता भाई ना, इसको डब्बे में रख रहे हैं इसीलिए। ये एक हिस्सा है, एक आयन उसका बनेगा और एक आयन इसका बनेगा। तो ये कितने बन रहे हैं? 4, और ये कितना हो रहा है? 1। तो टोटल कितने हो गए? तो एक से ये मिलता है 5, और एक से जितना मिलता है उसी को अपन एन बोलते हैं, याद रहेगा। तो जितने कोऑर्डिनेट कंपाउंड होते हैं उनको अपन ऐसे ब्रैकेट में लिखते हैं। पूरा एक चैप्टर आएगा आगे कोऑर्डिनेट कंपाउंड्स का, चैप्टर नंबर 9, वहां आप ये डिटेल से पढ़ेंगे। तो इसमें कितने आयन मिले? 5 आयन मिले, ठीक है। तो एन की वैल्यू 5 हो गई और आई कितना हो गया, जो एन होता है 5। ठीक बात, यहां तक समझ में आया? ये समझ में आया? तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के केस में क्या करना है? डिग्री ऑफ डिसोसिएशन या आयोनाइजेशन कितना होता है? 100%, यानी 1, पूरा 100% टूट जाता है, स्ट्रॉन्ग है इसलिए, ठीक है। अगर 100% टूट जाता है तो अपने फॉर्मूले में अल्फा को 1 रखिए, अल्फा 1 रखने से आई क्या आता है? एन। जो एन होगा यानी एक मॉलिक्यूल से जितने आयन दे रहा होगा वो इलेक्ट्रोलाइट, उसी को आंख बंद करके क्या ले लेना है? आई, Van't Hoff factor, ठीक है। ये हुआ स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का केस। ये पहला हमने अभी देखा स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। बात समझ में आई कि नहीं आई? बोलिए बोलिए, आया कि नहीं आया? आया। अब हम दूसरा केस इसमें लेते हैं वीक इलेक्ट्रोलाइट, इसी के बाद, ठीक है। इलेक्ट्रोलाइट के अंदर ही अभी पहला केस क्या देखा? स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। अब दूसरा केस क्या ले रहे हैं? वीक इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। ये सब नोट करें। सेकंड केस हम ले रहे हैं इलेक्ट्रोलाइट के अंदर ही, वीक इलेक्ट्रोलाइट्स, ठीक है। वीक इलेक्ट्रोलाइट किसको बोलेंगे? स्ट्रॉन्ग किसको बोलते थे? जो 100% टूट जाता था। तो वीक क्या होगा? जो 100% नहीं टूटता। अगर कोई चीज 100% नहीं टूटती तो कितना परसेंट टूटता है? तो आंसर है 1 से लेके 99.99 तक हमारे पास ऑप्शन है पूरे बीच के रेंज, कितनों परसेंट में टूटे, 100% नहीं होना चाहिए, है ना। तो वो कहलाता है weak electrolyte. Weak electrolyte which do not completely ionized या which do not 100% ionized, ठीक है, उसको हम वीक इलेक्ट्रोलाइट बोलते हैं। और इसके लिए फिर से मैं फॉर्मूला कोट कर रहा हूं, I is equal to क्या था, 1 प्लस n minus 1 alpha, ये हमारा मेन फॉर्मूला था ना, I is equal to 1 plus n minus 1 alpha, ठीक है। यहां तक समझ में आया? आया कि नहीं आया? अब इसके लिए पूरा फॉर्मूला मैं यूज करूंगा क्योंकि वीक का केस है, ठीक है। चलिए इसके अंदर पहला हम बना रहे हैं, पहला एग्जाम्पल वीक एसिड। जैसे स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट के अंदर आपने देखा strong acid, strong base, salt, उसी तरह वीक इलेक्ट्रोलाइट भी तो वीक एसिड और वीक बेस होगा। तो वीक एसिड के एग्जाम्पल लेते हैं और यहां से फिर हम आगे समझेंगे क्या होता है। वीक एसिड जैसे, हाँ, जैसे एक हो गया HCN, एक हो गया CH3 COOH, ये सबसे पॉपुलर एग्जाम्पल है एसिडिक एसिड, ठीक है। और कुछ H2S etcetera, ऐसे बहुत सारे हैं वीक एसिड, ठीक है। ये वीक एसिड के एग्जाम्पल हो गए, ठीक है। अब ये बताइए वीक एसिड के केस में जितने आयन एक मॉलिक्यूल देगा क्या उसी को आई बोल देना है? नहीं बोलना है। क्यों? क्योंकि यहां पर अल्फा 100% नहीं होता। ये अगर 100% होगा तो फॉर्मूले में हम अल्फा को 1 रखते हैं तो वो फॉर्मूला छोटा होकर n के बराबर हो जाता था। यहां पर अल्फा अब 100% नहीं हो रहा, 1 से छोटा होगा, 1 से छोटा, तो इसे मुझे ऐसे लिखना चाहिए था, अल्फा जो है इस केस में क्या होता है, 0 से बड़ा और 1 से छोटा। डिग्री ऑफ डिसोसिएशन कैसा रहेगा? 0 से बड़ा 1 से छोटा। अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन 0 हो गया, ध्यान से सुनिए इधर, अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन 0 के बराबर होता तो ये क्या बन जाता? ना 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 ना, अल्फा 0 हो जाता तो ये क्या बन जाता? नॉन इलेक्ट्रोलाइट, ठीक है। और अगर अल्फा का डिसोसिएशन 1 हो जाता 100% तो ये क्या बन जाता? Strong electrolyte. ना ये नॉन इलेक्ट्रोलाइट है और ना ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट है, ये उसके बीच का रेंज है। तो अल्फा भी कैसा होगा? 0 और 1 के बीच में कुछ ना कुछ आएगा, यानी 0 से बड़ी वैल्यू होगी, 1 से छोटी वैल्यू होगी अल्फा की, ठीक है ना। 0 से बड़ी वैल्यू होगी या 1 से छोटी वैल्यू होगी, ठीक। अब देखिए कुछ ना कुछ तो होगा ना, 1 तो नहीं हो रहा, ये कुछ ना कुछ आएगा। और अगर 1 में कुछ ना कुछ जोड़े, 1 में कुछ भी जोड़े, कुछ भी 0 पॉइंट कुछ भी आया, तो 1 में कोई भी चीज जोड़ोगे तो आई की वैल्यू 1 से बड़ी आएगी कि छोटी आएगी कि 1 आएगी? 1 में कुछ ना कुछ तो जुड़ रहा है ना, जुड़ रहा है कि नहीं? जब अल्फा 0 हो जाता था तो ये पूरा पार्ट 0 हो जाता था, तो 1 में कुछ नहीं जुड़ता था, इसलिए आई की वैल्यू क्या ले लेते थे नॉन इलेक्ट्रोलाइट के लिए? 1, ठीक है। जब अल्फा 1 हो जाता था 100% तो ये 1 हो गया, तो ये माइनस और प्लस 1 कैंसिल हो गया, सिर्फ क्या बचा एन, तो आई की वैल्यू एन हो जाती थी स्ट्रॉन्ग के केस में। अभी अल्फा ना तो 0 है ना तो 1 है, कुछ आएगा 0 पॉइंट कुछ आएगा, 1 से छोटी वैल्यू कुछ ना कुछ तो होगी, और कुछ ना कुछ होके इससे मल्टीप्लाई होके इसको कुछ ना कुछ बना देगी, बनेगा। ये तो 0 नहीं हो रहा ये पोर्शन, अगर ये 0 नहीं हो रहा, कुछ ना कुछ बच रहा है, तो फिर ये 1 के साथ जुड़ करके 1 से बड़ी वैल्यू बनाई कि नहीं बनाई? तो आई की वैल्यू इस केस में कैसी हो जाएगी? 1 से बड़ी। हर केस में आई की वैल्यू यहां पर 1 से कैसी हो जाएगी? बड़ी। आई की वैल्यू यहां पर क्या हो जाएगी? हमेशा 1 से बड़ी होगी, ठीक है। और विश्वास नहीं होता है तो अभी आपने स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का केस बनाया, देखिए स्ट्रॉन्ग एसिड में आई की वैल्यू कहीं 2 आ रही है, कहीं 3 आ रही है, कहीं 5 आ रही है। 1 से छोटा आया क्या या 1 आया क्या? नहीं आया। स्ट्रॉन्ग बेस में देखिए कहीं 2 आ रहा है, कहीं 3 आ रहा है, कहीं 4 आ रहा है, आया? 1 से बड़ा आया कि नहीं आया? सॉल्ट में देखिए 1 से बड़े नंबर हैं सबके सब इलेक्ट्रोलाइट में। इसी तरह वीक के केस में, वीक इलेक्ट्रोलाइट के केस में भी आई की वैल्यू क्या आएगी? हमेशा 1 से बड़ी आएगी। ये समझ में आ रहा है क्यों? क्योंकि अल्फा इसके साथ मल्टीप्लाई होके इतने को कुछ ना कुछ नंबर बना देगा, और ये कुछ ना कुछ 1 के साथ जुड़ करके आई को क्या कर देगा? 1 से बड़ा कर देगा। भाई एक में कोई चीज जुड़ेगी तो एक से बड़ा ही हो जाएगा नंबर ना, हो जाएगा ना। इसलिए आई यहां भी कैसा होने वाला है? वीक के केस में भी 1 से बड़ा। तो मैं ये बोल सकता हूं पूरे इलेक्ट्रोलाइट के लिए, पूरे इलेक्ट्रोलाइट के लिए या डिसोसिएशन के लिए, डिसोसिएशन के लिए आई की वैल्यू कैसी होगी? शुरू में हमने लिखा था डिसोसिएशन के लिए आई की वैल्यू कैसी होगी?
कैसी होगी? 1 से बड़ी होगी। लिखा था शुरू में आपने डिसोसिएशन के लिए आई का वैल्यू हमेशा, हाँ, फिर चाहे वो आपका इलेक्ट्रोलाइट का केस हो, स्ट्रॉन्ग का या वीक का, किसी का भी केस हो, आई हमेशा 1 से बड़ा होता है डिसोसिएशन के लिए। आई बात समझ में? चलिए अब हम स्टार्ट करते हैं वीक एसिड। इसके लिए देखिए n की वैल्यू कितनी होगी, यानी n क्या चीज है, फिर से इसलिए मैं बार बार n पर जोर दे रहा हूं। n क्या है? एक मॉलिक्यूल से जितने आयन मिलते हैं उसी को n बोलते हैं। तो इसका n कितना हुआ, कितने आयन देगा ये? 2 देगा, एक H plus और एक CN minus. इसने 2 दिया, 2 दिया तो यही क्या हो गई, इसकी n की वैल्यू हो गई। भाई एक मॉलिक्यूल जितने आयन देता है पानी में वही n होता है। क्या n को ही I बोलना है? नहीं बोलना, क्योंकि अल्फा भी जिंदा है, अल्फा कुछ ना कुछ होगा इसके लिए, होगा ना कि नहीं होगा। इसी तरह इसके लिए n की वैल्यू कितनी होगी बोलिए? एसिटिक एसिड के लिए कितने आयन देगा ये? 2। कौन कौन से? CH3COO- और एक H plus, 2 ion देता है, तो n की वैल्यू 2 ले लेंगे यहां से, ठीक है ना। इसकी वैल्यू बोलिए कितनी होगी n की? N is equal to 3, 2 H plus और एक S minus. ठीक बात समझ में आया कि नहीं आया? हाँ, लेकिन यहां n को I नहीं लेना क्योंकि अल्फा भी जिंदा है, अल्फा कुछ ना कुछ होगा, 1 नहीं है अल्फा यहां, ठीक है। ये वीक इलेक्ट्रोलाइट है तो इसका आयोनाइजेशन 100% नहीं हो रहा कि आप अल्फा को 1 ले लेंगे, ठीक है। जैसे इसके एग्जाम्पल मैं आपको बताऊं, एग्जाम्पल देखिए ना, वीक एसिड के अंदर एग्जाम्पल बोल रहा हूं। जैसे 0.1 मोलार, ध्यान से सुनिएगा, 0.1 molar HCN is ionized 30%. Calculate Van't Hoff factor I. ठीक है, this is our question. 0.1 molar HCN is ionized up to 30%. ठीक है, कैलकुलेट I। ठीक है, कैसे करेंगे? तो ऐसे क्वेश्चन में ये जो क्वांटिटी दी हुई है कंसंट्रेशन की, इसकी तो कोई जरूरत ही नहीं है, ये बिना मतलब का है, ठीक है ना। ध्यान से समझिएगा, हमको Van't Hoff Factor I निकालना है, तो उसके लिए कंसंट्रेशन टर्म की जरूरत नहीं होती क्योंकि हमारे Van't Hoff Factor के फॉर्मूले में कंसंट्रेशन टर्म नहीं आता, ठीक है ना। तो ये तो इसका कोई रोल ही नहीं है, तो ये देख के आप क्वेश्चन में कंफ्यूज नहीं होंगे, ठीक है। अगली चीज, HCN is ionized 30%। तो सबसे पहले आप देखेंगे कि ये क्या चीज है, किस टाइप का मटेरियल है, स्ट्रांग है, वीक है, क्या है। तो आपका दिमाग क्या कहेगा, this is weak electrolyte. और वीक के केस में एक मॉलिक्यूल कितने आयन देने वाला है, 2, और जितने देता है वही क्या बनता है। तो N तो आपको पता चल गया, N, है ना। तो ये n कहां रखेंगे आप? यहां फॉर्मूले में। अब आपको क्या चाहिए, क्योंकि अल्फा 100% नहीं है कि आप इसको 1 कर दें तो I is equal to N हो जाए, 100% नहीं है, कुछ है। अल्फा वो क्वेश्चन में बताएगा, तो उसने क्वेश्चन में बताया 30%, तो अल्फा कितना है भाई? 30%। और 30% को अगर नंबर में आप चेंज करेंगे तो परसेंटेज की जगह 1/100 किया तो ये कितना आ गया? 0.3। अल्फा की वैल्यू कितनी हो गई? 0.3। अब आप आई बता सकते हैं, I is equal to 1 plus N कितना? 2 minus 1 into alpha 0.3। ये कैलकुलेशन I देगा आप, और आप देखेंगे आई की वैल्यू 1 से बड़ी आती है। करके देखिए कितना आता है, कितना आएगा? 1.3, 1.3। आई देखा आपने, this is 1.3, 1 से बड़ा आया कि नहीं आया? आया ना। तो फिर इस तरह से निकाला जाएगा, वीक के केस में पूरा फॉर्मूला यूज करेंगे आप, अल्फा भी। समझ में आ रही ना अंतर कहां पर हो रहा है? ठीक है। अच्छा, एक और मैं क्वेश्चन देता हूं आपको। 0.1 molar H2SO4 is ionized up to 90%, find out Van't Hoff factor I। ठीक है, this is a hypothetical question. कितना आना है I? H2SO4 3। ठीक है, कितना आना है आई? बस यहीं पे बच्चे गलती कर देते हैं, यहीं पे बच्चा गलती करता है। कैसे? आपने ये पहले कर लिया है, this is strong electrolyte, तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट में जो N होता है वही क्या मान लेते हैं? I। तो इसके लिए N कितना आता है? 3। भाई 3 आयन देगा, 2 H+ और 1 SO4-। तो इसी को आप आंख बंद करके क्या बोल देते हैं? I। जबकि ये वाला पोर्शन बच्चा नहीं देखता, समझ आया ना? ये पोर्शन आप ध्यान नहीं देते, आप सोचते हैं कि ये तो स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट था तो फट से जितना N है उतना I लिख दें, जबकि ऐसा होता नहीं है। ठीक है, यहां पर स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट का डिसोसिएशन कितना हो रहा है? कितना डिसोसिएशन हो रहा है? 90%। और इसको आप नजरअंदाज नहीं करेंगे यहां। तो यहां पर अल्फा की वैल्यू 1 नहीं है, अल्फा कितना लेना है आपको? 0.9। समझ आया ना? आया कि नहीं आया? भले ये स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट था लेकिन इसका डिसोसिएशन अभी 100% नहीं हुआ है। उन्होंने बता दिया कि डिसोसिएशन कितना हो रहा है? 90%। तो इसको क्या मानना है? अगर ये 90% टूट रहा है, 100% नहीं टूट रहा, तो क्या है ये? This is weak electrolyte. तो स्ट्रांग होने के बावजूद भी इसको क्या ट्रीट कर लेंगे हम? वीक इलेक्ट्रोलाइट, और वीक इलेक्ट्रोलाइट की तरह आई निकालेंगे, समझिए, ठीक है। तो फिर आई कितना आना है?
I is equal to 1 plus 3 minus 1 into 0.9, कितना आ रहा है? 2.8। This is I। अब 3 नहीं आया ना भाई, समझ आया ना? 3 नहीं लेना, समझ रहे हैं कहां गड़बड़ होती है कि नहीं समझे? पक्का पक्का ना? ठीक है, एक क्वेश्चन और मैं आपको देता हूं, यहां यहीं पर लिखता हूं, ठीक है। देखिए, अच्छा इस चीज की कोई जरूरत है क्या कंसंट्रेशन की वेंट हॉफ निकालने में? नहीं ना। 0.1 मोलार CH3COOH, ठीक है, is ionized to 99.99%, calculate I, Van't Hoff factor, ठीक है। This is our question. क्या करना है? एसिटिक एसिड है, कितने परसेंट टूट रहा है? 99.9%, ऑलमोस्ट 100 है, ऑलमोस्ट 100 है, है ना, ऑलमोस्ट 100। तो क्या करना है इसको? स्ट्रांग मान लें क्या? 99.99% टूटा, स्ट्रांग मान लें क्या? हाँ मान लें क्या? नहीं मानेंगे, नहीं मानेंगे, समझ आया ना, नहीं मानेंगे। तो फिर इसके लिए ये कितने आयन दे रहा है? कितने आयन देगा? 2। ये क्या बनेगा? एन। एन पता चल गया। और यहां से अल्फा कितना हो गया? कितना हो जाएगा? 0.99। तो अल्फा आप रख लेंगे 0.99, ठीक है ना, 0.9 रख लो, ठीक है, एक डिजिट और छोड़ सकते हो। और फॉर्मूला क्या लगाओगे? ये, समझ रहे हैं? तो कोई वीक एसिड लिखा हो या स्ट्रॉन्ग एसिड लिखा हो, स्ट्रॉन्ग बेस लिखा हो, कुछ भी लिखा हो, अगर डिग्री ऑफ डिसोसिएशन 100% नहीं है, इवन 99.99% भी है, तो उसको वीक मान के ट्रीट करना है। ये भले यहां कुछ भी लिखा हो, H2SO4 ही क्यों ना हो। समझ में आई बात कि नहीं आई? बोलिए बोलिए, आया ना? जैसे इसके बजाय अगर मैं ये दे देता आपको, इसके बजाय अगर मैं आपको बोलता कि आप ले लीजिए K4FeCN6, this is salt, salt, और हर सॉल्ट क्या होता है? Strong electrolyte. हर सॉल्ट क्या होता है? Strong electrolyte, ठीक है, हर सॉल्ट क्या होता है? Strong electrolyte. तो इसके लिए फिर आई की वैल्यू क्या होगी? ये कितने आयन देता था? एक मॉलिक्यूल इसका कितना आयन देता है? 5, 5। तो आई कितना हो गया? 5। हाँ, आई 5 ले लें? नहीं ले, ये तो स्ट्रांग था ना, स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट में आता है, जितने भी सॉल्ट हैं सब स्ट्रांग इलेक्ट्रोलाइट में आते हैं। This is a salt, है ना। तो क्या ले लें भाई?
N is equal to I लिख लें क्या? नहीं लिखेंगे, ठीक है ना। ये मैटर करता है, ये, ठीक है, ये मैटर करता है। अगर ये दे दिया क्वेश्चन में तो फिर आप इसको स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट नहीं मान सकते। अगर हाँ उसने क्वेश्चन में नहीं बोला, जैसे H2SO4 दिया और उन्होंने नहीं बोला कि 90% आयोनाइज हुआ, सिर्फ ये बोला 0.1 मोल या 1 mole H2SO4 is dissolve in 1 kg water, 1 litre water, percentage नहीं बताया डिसोसिएशन का, आयोनाइजेशन का, तो क्या करना है फिर, क्या मान लेना है इसको? Strong electrolyte. और जितना N का वैल्यू होगा वही क्या हो जाएगा, I, ठीक है। इसी तरह यहां भी अगर ये चीज मेंशन नहीं है तो फट से जो N आ रहा है उसी को क्या लिख लेना है, I। I hope आपको ये समझ में आ रहा है, आ रहा है कि नहीं आ रहा है ना, ठीक है। ये है हमारा पहला, हमने लिया वीक एसिड, वीक इलेक्ट्रोलाइट के अंदर वीक एसिड। अगला देखते हैं वीक बेस। अगला लेते हैं अपन इसी में वीक इलेक्ट्रोलाइट के अंदर दूसरा एग्जांपल लेते हैं, वीक बेस। वीक बेस का एग्जांपल जैसे कोई बता सकते हैं, NH4OH ammonium hydroxide, जैसे पिरीडीन हो गया, पिरीडीन का फॉर्मूला होता है C5H5N, जैसे एनिलीन हो गया, this is C6H6 और NH2, this is aniline, this is pyridine. ये बेंजीन है, बेंजीन के ऊपर NH2 लगा देते हैं, बेंजीन रिंग के ऊपर NH2 लगा देते हैं, एनिलीन बन जाता है। ये बेंजीन रिंग की तरह ही होता है ये पिरीडीन, ठीक है। इसमें हम क्या कर लेते हैं, एक नाइट्रोजन लगा देते हैं नीचे, सिर्फ एक नाइट्रोजन, ठीक है, तो ये पिरीडीन बन जाता है। This is ammonium hydroxide. ये सब के सब क्या है, वीक बेस है, ठीक है। तो ये कितने आयन देंगे भाई, ठीक है ना, निकाल सकते हैं आप ना आयन, इनके कितने कितने आयन देंगे, ठीक है। अगर मैं आपको एक क्वेश्चन दूं यहां पर कि 0.1 मोलार NH4OH is ionized 5%, तो I कितना होगा? 5% आयोनाइज हो रहा है, I कितना होगा? हाँ, तो देखेंगे आप ये कितने आयन देता है, कितने आयन देगा ये? 5। अमोनिया जैसा है ये, कितना देगा? 2। एक देगा NH4+ और एक देगा OH माइनस। तो इसके लिए N कितना हो जाना है? 2। और ये दे रखा है अल्फा, अल्फा कितना है? 0.05। तो फिर क्या करेंगे आप, फिर आप ये फॉर्मूला यूज करेंगे पूरा और आई कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, यहां तक आपको समझ में आ गई बात? कर लेंगे ना, कर लेंगे। ये पहला हमने देखा केस वन डिसोसिएशन। कौन सा केस देखा? डिसोसिएशन देखा। अब हम दूसरा केस ले रहे हैं एसोसिएशन। एसोसिएशन, ठीक है। एसोसिएशन में क्या होता है, मॉलिक्यूल्स क्या होते हैं आपस में कंबाइन होते हैं, तो उनका मोलर मास क्या होता है, इंक्रीज हो जाता है। होता है कि नहीं होता है ना? पक्का बोलिए, इंक्रीज होता है ना, हो जाता है। ठीक है, तो इसमें एसोसिएशन के केस में देखिए थोड़ा सा हम फॉर्मूला इसमें डिफाइन कर लेते हैं पहले, ताकि आपको दिक्कत ना हो। एसोसिएशन में क्या होता है, देखिए दो मॉलिक्यूल जुड़ करके क्या बनाते हैं, एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बना लेते हैं। दो मॉलिक्यूल जुड़ करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बनाते हैं। तीन मॉलिक्यूल जुड़ करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बनाते हैं। चार मॉलिक्यूल जुड़ करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बनाते हैं। यानी कुछ क्वांटिटी के मॉलिक्यूल मिलते हैं और कितना बनता है उधर, एक बनता है, एक। ठीक है, ध्यान से सुनिए, जब दो मॉलिक्यूल मिल करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बनाते हैं, इसको बोलते हैं डाइमर। क्या बोलते हैं? डाइमर। जब तीन मॉलिक्यूल मिल करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बनाते हैं, ट्राइमर। जब चार मॉलिक्यूल मिल करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बनाते हैं, टेट्रामर। क्या बोलेंगे? टेट्रामर। ठीक है, इसी तरह से जब एन मॉलिक्यूल मिल करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बनाएंगे तो इसको क्या बोलेंगे? पॉलीमर। क्या बोलेंगे? पॉलीमर। बात समझ में आ रहा है? तो ऐसे क्वेश्चन रहेंगे जहां ये शब्द यूज होंगे, डाइमर, ट्राइमर, तो फट से समझ जाना है कौन सा केस चल रहा है, एसोसिएशन का। ये शब्द ही इंडिकेटर रहेंगे वहां। डाइमर लिख देगा, डाइमराइज्ड लिख देगा, ट्राइमर लिख देगा, ट्राइमराइज्ड लिख देगा, पॉलीमर लिख देगा, तुरंत दिमाग कहां जाना चाहिए? एसोसिएशन का केस है। ठीक है, यहां तक समझ में आया कि नहीं आया? आ गया। अब देखिए यहां से मैं फॉर्मूला बना रहा हूं ना, यहां से अच्छा एन, पहले एन की बात हो जाए। एन क्या चीज है? एक मॉलिक्यूल से जितने आयंस बनते हैं उसी को एन लेना है, एक मॉलिक्यूल से। तो देखिए दो मिलकर के एक बना रहे हैं, दो मॉलिक्यूल मिल करके एक बना रहे हैं, तीन मॉलिक्यूल मिल करके एक मॉलिक्यूल बना रहा है, चार मॉलिक्यूल मिल करके एक बड़ा सा मॉलिक्यूल बना रहा है। तो यहां जितने मिलते हैं, जितने मिल करके बना रहे हैं, यही क्या कहलाता है? एन का वैल्यू।
क्या कहलाता है? एन का वैल्यू। जैसे दो मिलकर के एक डाइमर बना रहे हैं तो एन की वैल्यू क्या ले लेना है? 2। तीन मिलकर के एक ट्राइमर बना रहे हैं तो एन की वैल्यू क्या ले लेना है? 3। चार मिलकर के टेट्रामर बना रहे हैं तो एन की वैल्यू क्या ले लेना है? 4। एन मॉलिक्यूल मिलकर के एक मॉलिक्यूल बना रहे हैं तो एन की वैल्यू क्या ले लेना है? एन, जितने मिल रहे हैं। समझ में आ रहा है? एन क्या चीज है? एक मॉलिक्यूल से जितने आयन मिलते हैं वही चीज है। इसको उल्टा करके सोचिए, दो मॉलिक्यूल मिलकर के एक बना रहे हैं तो एक को बनाने के लिए कितने आयन लगे थे? दो। तो एक को बनाने के लिए जितने लगे या एक से जितने मिले, बात तो एक ही है। तो एन की वैल्यू कितनी हो जाएगी? जितने यहां मिल रहे हैं, यही एन की वैल्यू होती है, यहां जो लिखा होता है। जितने मिल करके बनाते हैं, जितने मॉलिक्यूल, जितने आयन एसोसिएट होते हैं, वही नंबर क्या कहलाता है? एन कहलाता है। नंबर ऑफ आयंस एसोसिएटेड, जितने एसोसिएट होकर के एक बनाने वाले हैं वही क्या कहलाएगा? एन कहलाएगा। ये याद रहेगा, ठीक है ना। अच्छा, फिर से हम अपना फॉर्मूला डिराइव करते हैं, थोड़ा सा इसका फॉर्मूला डिफरेंट है। देखिए, एन मॉलिक्यूल मिल करके क्या बनाए? एक बनाए, एक मॉलिक्यूल। तो एक से कितना बनेगा? एन से कितना बन रहा है? ध्यान से देखिए, एन से कितना बन रहा है? 1 molecule, 1 particle. N से कितने बन रहे हैं? एक मॉलिक्यूल। तो एक से कितना बनेगा? 1 अपॉन एन मॉलिक्यूल बनेगा। एक से कितना बनता है? और आपको याद हो डिसोसिएशन में यहीं से हमने फॉर्मूला बनाया था, एक से जितने डिसोसिएट होते हैं, जैसे एक से कितना टूटा, कितना बना? 1 अपॉन एन मॉलिक्यूल्स बना, है ना। तो मैं बोल देता हूं इसका डिग्री ऑफ डिसोसिएशन लेना है कि एसोसिएशन? एसोसिएशन। और एसोसिएशन के लिए मैं सिंबल अल्फा भी यूज कर सकता हूं, बीटा भी यूज कर सकता हूं। तो पुराने वाले डिसोसिएशन से इसको बाइफर्केट करने के लिए मैं यहां बीटा यूज कर लेता हूं। बीटा क्या होगा? डिग्री ऑफ, जितने परसेंट एसोसिएट हो रहे हैं, जितने मॉलिक्यूल एसोसिएट हो रहे हैं, that is degree of association, ठीक है। तो देखिए, एक से कितने बन रहे हैं? 1 अपॉन एन। तो इसमें से कितना एसोसिएट हुआ? हम बोलेंगे बीटा या अल्फा, तो कितना बना? बीटा ही बनेगा, जितना एसोसिएट होगा उतना ही बनेगा, ठीक है। तो यहां मैंने बोला कि 1 से कितना एसोसिएट हुआ? बीटा। तो इधर कितना बनेगा? बीटा, 1 अपॉन एन बीटा, यानी बीटा बाई एन हुआ, 1 अपॉन एन टू बीटा, बीटा बनेगा। भाई इधर बीटा टूट रहा है तो उधर बीटा बनेगा कि नहीं? एसोसिएशन डिसोसिएशन जैसा ही इसको समझ लीजिए। ये 1 से कितना बन रहा है? 1 अपॉन एन मॉलिक्यूल बन रहा है। तो 1 में बीटा टूटा तो ये 1 अपॉन एन कितना बनेगा? बीटा ही बनेगा। अगर 1 से बीटा टूट रहा है तो उधर कितना बनेगा? जितना इधर टूटेगा उतना ही ना बनेगा। तो बीटा टूटा है तो कितना बनेगा? बीटा। अब यहां 1 से 1 अपॉन एन हो रहा है तो फिर 1 से कितना होगा? 1 अपॉन एन बीटा होगा ना, 1 अपॉन एन लग जाता है मल्टीप्लीकेशन में। अच्छा, अब ये केस था, ये केस था कौन सा?
बिफोर डिसोसिएशन, बिफोर एसोसिएशन, और एक होगा आफ्टर डिसोसिएशन। आफ्टर डिसोसिएशन कितने पार्टिकल हैं सॉल्यूशन में? तो आंसर है ये भी बचा हुआ है और ये भी बचा हुआ है। हम ऐसे आई की वैल्यू ऐसे निकाल रहे थे ना, number of particles after dissociation या association divided by number of particles before dissociation association. तो यहां आप बता सकते हैं आफ्टर एसोसिएशन या आफ्टर डिसोसिएशन कितना होगा, ये और प्लस ये, और बिफोर डिसोसिएशन कितना था, एक। ठीक है, तो अब हम डायरेक्ट फॉर्मूला कोट कर रहे हैं, this is molecular mass theoretical divided by molecular mass observed is equal to क्या था, number of particle after association dissociation. तो आफ्टर एसोसिएशन या डिसोसिएशन कितना हुआ, ये और प्लस बीटा बाई 2 हो गया, डिवाइडेड बाय बिफोर डिसोसिएशन कितना था, 1 है ना, और इसी को अपन आई बोलते हैं, आई। तो आई कितना हो गया कैलकुलेट कर लीजिए, यहां से बीटा कॉमन ले सकते हैं, ओ एन किधर गया, this is n, this is n, ठीक है, बीटा कॉमन ले लेते हैं तो क्या फॉर्मूला बचा, I is equal to this is 1 plus 1 upon n minus 1 beta, ये बचेगा। चेक कर लो आएगा या नहीं आएगा। 1 फिर ये प्लस, इसको पहले लिख रहा हूं इसको बाद में लिख रहा हूं, दोनों जगह से बीटा कॉमन निकाल लिए, तो यहां क्या बचा, 1 अपॉन n minus 1 बचेगा। So this is 1 plus 1 upon n minus 1। थोड़ा सा फॉर्मूला में डिफरेंस आ गया, बेशक आप चाहें बीटा की जगह अल्फा लिख लीजिए, कोई हर्ज नहीं है, लेकिन अल्फा यहां पर क्या होगा, डिग्री ऑफ एसोसिएशन होगा। ठीक है, ये फॉर्मूला और एक ये फॉर्मूला, दोनों फॉर्मूले में डिफरेंस कहां पर आता है, यहां n होता है और वहां 1 अपॉन n होता है। समझ में आई बात? लेकिन n का मतलब वही रहेगा, क्या, एक मॉलिक्यूल से जितने आयन बनते हैं वो n कहलाता है, ठीक है ना, या एक मॉलिक्यूल को बनाने के लिए जितने आयन लगते हैं वो n कहलाता है। ठीक बात, ये हमारा फॉर्मूला हो गया। यहां तक समझ में आया आपको? तो फॉर्मूले में डिफरेंस कहां पर आ रहा है, क्लियर है? ठीक, बीटा यहां पर क्या है, बीटा, हाँ, डिग्री ऑफ एसोसिएशन, नोट कर लीजिएगा, this is degree of association. ठीक है, ये नोट करिए। एक इसमें छोटा सा क्वेश्चन लेते हैं ताकि आपको समझ में आए। 0.1 molar acetic acid is dimerized in benzene up to 30%।
Calculate I। ठीक है, acetic acid is dimerized in benzene. What is the meaning of dimerized association? Dimer बनना यानी दो चीजें मिल करके एक चीज बनाई होंगी। तो ये शब्द आपके इंडिकेटर्स होंगे क्वेश्चंस में, डाइमर, ट्राइमर, पॉलीमर, डाइमराइज्ड, इससे मिलता जुलता शब्द। इससे आपको समझना है कि चल क्या रहा है मामला, डिसोसिएशन का केस हो रहा है कि एसोसिएशन का केस हो रहा है, समझ में आ जाएगा। ठीक है, इंडिकेटर कौन है समझ में आया। अच्छा, <clears throat> acetic acid किसको बोलते हैं? CH3, ठीक है, CH3 COOH। ये कैसा एसिड होता है? वीक एसिड होता है। ठीक है, इसकी एक प्रॉपर्टी सुन लीजिए। वीक एसिड को जब हम पानी में डिसॉल्व करते हैं, वाटर में डाल दें, एसिटिक एसिड को अगर मैं वाटर में डालता हूं तो वाटर इसके बॉन्ड को तोड़ने का काम करती है और तोड़ के इसको CH3COO- में बदल देती है और H+ में बदल देती है। वाटर में डालेंगे तो टूटेगा, और टूटने के प्रोसीजर को क्या बोलते हैं? डिसोसिएशन। तो अगर हमने एसिटिक एसिड को वाटर में डाला तो क्या हो रहा है? डिसोसिएशन। लेकिन वाटर के अलावा अगर इसको नॉन पोलर सॉल्वेंट में डाल दें, that is benzene, अगर मैंने इसी एसिटिक एसिड को किस में भिगोया, बेंजीन में डाला, तो बेंजीन इसके बॉन्ड को नहीं तोड़ती, बल्कि बेंजीन में ये अपना उल्टा रिएक्शन दिखाता है। क्या करता है? एसिटिक एसिड के दो मॉलिक्यूल मिल करके एक बड़ा सा एसिटिक एसिड का मॉलिक्यूल बनाता है, डाइमर बनाता है जिसको बोलेंगे। समझ में आया? बिहेवियर समझ में आ रहा है? वही एसिटिक एसिड है, अगर उसको पानी में डालते हैं तो क्या होता है? उसका डिसोसिएशन हो जाता है। और उसी एसिटिक एसिड को अगर बेंजीन में डालते हैं तो क्या होता है? एसोसिएशन होता है। समझ में आई बात? तो अभी हम किस में डिसॉल्व कर रहे हैं? बेंजीन में। ठीक है, और ऐसा क्यों होता है कि दो एसिटिक एसिड के मॉलिक्यूल आपस में मिल करके एक डाइमर क्यों बनाते हैं बड़ा सा, ऐसा क्यों होता है? तो आंसर है इंटरमॉलिक्यूलर हाइड्रोजन बॉन्डिंग की वजह से। दोनों एसिटिक एसिड के बीच में हाइड्रोजन बॉन्डिंग होती है, इसलिए दोनों चिपक जाते हैं और चिपक के डाइमर बना लेते हैं। ठीक है, ये मैं आपको दिखाता हूं कैसे। ये आपने केमिकल बॉन्डिंग में पढ़ा है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग का टॉपिक पढ़ा है केमिकल बॉन्डिंग में, 11वीं चैप्टर नंबर 4 केमिकल बॉन्डिंग, वहां का ये टॉपिक है। देखिए <clears throat> this is CH3C double bond O single bond O H, यही होता है फॉर्मूला। एक डबल बॉन्डेड ऑक्सीजन होता है, एक सिंगल बॉन्डेड, ये हुआ। इसी तरह से एक मॉलिक्यूल यहां पर लेता हूं मैं, CH3C, this is double bond O, this is single bond O and this is H ना, इसको इधर डबल बॉन्ड बना लेते हैं।
This is double bonded oxygen and this is single bond oxygen and H, ठीक है। और यहां पर होती है हाइड्रोजन बॉन्डिंग, ये वाला ऑक्सीजन और हाइड्रोजन। हाइड्रोजन बॉन्डिंग किसके किसके बीच होती है? एक हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट और दूसरे मॉलिक्यूल का हाइड्रोजन। एक मॉलिक्यूल का highly electronegative element, nitrogen, oxygen, fluorine, कोई भी, ठीक है, और दूसरे मॉलिक्यूल का क्या होना चाहिए? हाइड्रोजन। एक हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव एलिमेंट, एक हाइड्रोजन, इनके बीच में दो अलग अलग मॉलिक्यूल के होने चाहिए, इनके बीच में जो बॉन्ड बनता है ये हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव और ये हाइड्रोजन इस मॉलिक्यूल का, ये हाईली इलेक्ट्रोनेगेटिव और हाइड्रोजन इस मॉलिक्यूल का, इनके बीच में क्या बनता है? Hydrogen bonding. This is known as intermolecular hydrogen bonding, ठीक है। हुआ तो दो मॉलिक्यूल चिपक के क्या हुए? एक डाइमर बना लिए, बनाए कि नहीं बनाए? तो यहां n की वैल्यू कितनी होगी बोलिए? ये है n बताने का इंडिकेटर। n कितना लेना है? जितने मिलके एक बनाने वाले हैं। तो n कितना हो गया यहां? 2, ठीक है। अल्फा, अल्फा या अपन यहां बीटा इंडिकेट कर रहे हैं ना, डिग्री ऑफ एसोसिएशन कितना है बीटा? 30%, तो 0.3, ठीक है ना। अब हम यहां आई निकालने के लिए फॉर्मूला क्या यूज करेंगे? This is 1 1 upon n minus 1 into beta, ठीक है। This is 1 plus 1 upon 2, 2 minus 1, और बीटा कितना लेना है? 0.3, ठीक है ना। समझ आया बात कि नहीं आया? आया। इसको कैलकुलेट करिए, जो भी आएगा आई की वैल्यू आएगी। देखिए कितना आता है। <clears throat> ना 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 ना, हाँ नहीं आ सकता, नहीं आ सकता। हाफ और ये 1, एक में से आधा क्या? आधा माइनस आधा, माइनस आधा को 3 से मल्टीप्लाई किया, 3/2, this is 2 plus 3/2, 0.7 भी नहीं आएगा। और सोचिए, अरे कैलकुलेट तो करो, कलम तो चलाओ, आंसर आएगा। कितना आ रहा है? हाँ कैलकुलेट करिए, 0.85 ये आएगा, 0.85। और यहां देखिए आई की वैल्यू कैसी आई, लेस देन 1। समझ में आया? आई की वैल्यू कैसी आनी है यहां, लेस देन 1 आएगा। हर केस में देखिए लेस देन 1 आएगा ही। क्यों आ रहा है लेस देन 1? क्यों आ रहा है लेस देन 1? एसोसिएट हो जा रहा है इसलिए घट जा रहा है ना, पार्टिकल कम हो जाएंगे ना एसोसिएशन के बाद, इसलिए आई कैसा हो जाएगा, छोटा। ठीक है, तो किसी भी एसोसिएशन के लिए, पूरे एसोसिएशन के केस में आई की वैल्यू हमेशा कैसी होगी, लेस देन 1। कहीं भी अगर आपको 1 से बड़ा आया, आप समझ जाइए कहीं ना कहीं गड़बड़ है, ठीक है कि नहीं है? तो डाइमर ट्राइमर ऐसे क्वेश्चंस अगर हैं तो पक्का समझ लो आई कैसा आने वाला है, लेस देन 1 आने वाला है। एसोसिएशन के केस में आई हमेशा 1 से छोटा होगा, 0 से बड़ा होगा। ठीक बात, ये आपकी निशानी बनेगी आगे चल के। ठीक है, ये हो गया, ठीक है, नोट करेंगे। तो मेरा ख्याल है कि अब आई निकालने में आपको दिक्कत नहीं आएगी, कहीं भी, कहीं भी नहीं आएगी। किसी भी टाइप का केस होगा, कोई भी क्वेश्चन होगा, आई निकाल लेंगे, ठीक है ना। अब आई निकालना हम सीख गए, I apply कहाँ होगा ये देखेंगे, ठीक है। देखिए शुरू में हम बात कर रहे थे I is equal to observed colligative properties, theoretical colligative properties, ये हमने बात किया। मोलर मास के केस में ये उल्टा होता है, theoretical molar mass divided by observed molar mass, ये हुआ। ये ऐसा क्यों हो जाता है, <clears throat> ठीक है, तो क्यों एक दूसरे के उल्टे होते हैं ये समझना है हमको ना। तो इसके लिए मैं एग्जांपल लेता हूं, जैसे यूरिया। यूरिया अगर मैं एक मोल डाल रहा हूं, ठीक है, यूरिया को अगर मैं एक मोल लूं, एक मोल मैं ले रहा हूं, तो ये मोल कैसा मोल कहलाएगा, थ्योरेटिकल कि ऑब्जर्व्ड? घोलने के पहले वाला ले रहा हूं, कैसा कहलाएगा ये, theoretical. So this is number of moles theoretical, ठीक है। इसको डिसॉल्व किए तो डिसॉल्व करने के बाद ये कितने मोल दिखेगा, आधा हो जाएगा कि दो हो जाएगा? नहीं होगा ना। क्यों? क्योंकि यूरिया क्या है, ऑर्गेनिक कंपाउंड है, और इसका ना तो डिसोसिएशन होता है ना एसोसिएशन होता है। आई बात समझ में आया कि नहीं आया? तो हम जब देखेंगे घोलने के बाद, उस समय जो मोल हमको दिखेगा उस मोल को क्या बोलेंगे, ऑब्जर्व। क्या बोलेंगे? ऑब्जर्व। तो इसको मैं लिख रहा हूं नंबर ऑफ मोल्स ऑब्जर्व। उस समय भी ये कितना मिलेगा? 1 मोल। ठीक है ना? यहां तक बात क्लियर हुआ? क्लियर हुआ कि नहीं हुआ? हुआ कि नहीं हुआ? अच्छा, अब देखिए ये ऑब्जर्व मोल है, ये थ्योरेटिकल मोल है। नंबर ऑफ मोल कैसे निकालते हैं आप? अगर मैं ऑब्जर्व की बात करूं, नंबर ऑफ मोल निकालने का क्या तरीका है? Mass upon molar mass. अगर मैं ऑब्जर्व मोल ले रहा हूं, ऑब्जर्व मोल मतलब एक्सपेरिमेंटल, एक्सपेरिमेंट करने के बाद, घुलने के बाद, ठीक है। और मोल निकालने का तरीका क्या है? Mass upon molar mass. अगर मैं ऑब्जर्व मोल की बात कर रहा हूं तो मोलर मास भी कौन सा होना है? Observe. So this is observe, ठीक है। इसी तरह अगर हम थ्योरेटिकल मोल की बात करें तो ये कैसे निकलेगा? मास अपॉन मोलर मास, लेकिन थ्योरेटिकल मोलर मास, है ना। अब नंबर ऑफ मोल्स क्या चीज है? आंसर है colligative property. Colligative property numbers पर डिपेंड करती है ना। This is numbers, so this is number of moles and this is colligative property. अगर मैं ऑब्जर्व और इसका रेशियो ले लूं, इसका रेशियो ले लूं, observe divided by theoretical property of colligative property, observe divided by theoretical property का अगर मैं रेशियो ले लूं तो क्या आएगा? तो आंसर देखिए, ये W W cut गया, ये चला गया ऊपर, ये चला गया ऊपर थ्योरेटिकल, और ये बचा नीचे ये, ठीक है। तो ये रिजल्ट क्या मिला? Observe number of moles divided by theoretical number of moles क्या आता है? किसके बराबर? Theoretical molar mass divided by observed molar mass, और यही तो है Van't Hoff Factor आया। This is observed colligative property, this is theoretical colligative property, which is equal to theoretical molar mass observed molar mass है। अब इस कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी की जगह आप जो चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी पढ़े, कुछ भी सोचिए, observed osmotic pressure divided by theoretical osmotic pressure is equal to Van't Hoff factor, समझ रहे हैं? Observed elevation in boiling point delta TB, theoretical delta TB, क्या आएगा ratio? I। Delta TF observe और डेल्टा TF theoretical आई। समझ में आया कि नहीं आया? जैसे मैंने NaCl डाला, NaCl मान लो मैं 4 मोल ले रहा हूं, 4 मोलल NaCl, 4 molal NaCl, तो delta TB elevation in boiling point क्या होता है formula? Kb multiplied by molality होता है। वाटर के लिए Kb कितना होता है?
0.512, 0.5 मान लो, अप्रोक्सीमेट कैलकुलेशन कर रहा हूं, this is 0.5। और मोलैलिटी कितनी है? 4। मल्टीप्लाई करिए कितना आया? 2 डिग्री सेल्सियस में बता रहा हूं, 2 डिग्री सेल्सियस। इसमें केल्विन और सेल्सियस कोई मैटर नहीं करता ना, एक ही चीज होता है। तो वाटर का बॉइलिंग पॉइंट कितना आगे चला गया? 2 डिग्री सेल्सियस। तो जो पानी 100 डिग्री पे उबलना चाहिए था, अब कितने पे उबलेगा? कितने पे उबलेगा? कितने पे उबलेगा? 102 डिग्री सेल्सियस पर उबलेगा। ये हमने कैलकुलेशन किया थ्योरेटिकल, ध्यान से सुनिए। हमने NaCl के मोल चेक किए, कितने मोलल थे वो? 4 मोल था। 4 मोल घोला हमने पानी में। 1 किलो पानी में, 1 kg water में कितने मोल घोल रहा हूं NaCl के? 4 मोल घोल रहा हूं। तो मुझको बाहर से क्या दिखता है, मैंने कितने मोल डाले हैं NaCl के? 4 मोल डाले हैं। तो उसकी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी कितनी होगी? मैं एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट की बात कर रहा था, तो एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट कितना है? 2 डिग्री। इसका मतलब है बॉइलिंग पॉइंट कितना आगे चला गया? 2 डिग्री। तो पहले जो पानी 100 डिग्री पे उबल जाता था, बॉइल हो जाता था, अब वो कितने पे बॉइल हो रहा है? 102 डिग्री पे बॉइल हो रहा है, ऐसा मुझको लगता है, कैलकुलेशन करता हूं। लेकिन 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 पानी में घुलने के बाद वो जो 4 मोल में डाल रहा था NaCl के, 4 मोल जाने के बाद कितने मोल बनेंगे पानी में? 1 मोल NaCl से कितने आयन बनते हैं? 2 मोल आयन बनते हैं, एक Na plus एक Cl minus. तो अगर मैंने 4 मोल NaCl डाला है, 4 मोल NaCl डाला है, तो ये घुलने के बाद क्या देगा? 4 मोल तो ये Na plus देगा और 4 मोल Cl minus देगा। तो टोटल कितने मोल हो गए? 8 मोल। टोटल कितने मोल हो गए? 8। तो यहां कितना रखना चाहिए मुझे? 8 मल्टीप्लाइड बाय 0.5, 4। तो हमने कैलकुलेशन करके ये देखा कि अगर मैं 4 मोल NaCl डालता हूं तो उस पानी का एलिवेशन बॉइलिंग पॉइंट कितना आ जाता है? 2 डिग्री। यानी उस जो 100 डिग्री पे उबलता था वो कितने डिग्री पे उबलेगा? 102 डिग्री पे बॉइल होगा। ऐसा मैंने थ्योरेटिकल कैलकुलेशन किया। लेकिन मैंने <clears throat> 4 मोल NaCl डाला और उस पानी को आग में चढ़ाया, उसको गर्म किया और उसमें थर्मोमीटर लगाया। जब वो उबलने लग गया तो थर्मोमीटर मैंने डाल के देखा, मैं देखता हूं 102 डिग्री पे ये नहीं उबलता, ये 104 डिग्री पे उबल रहा है। क्यों? क्यों? हमारा कैलकुलेशन क्या कहता है, कितने डिग्री पे उबलना चाहिए था? ये 102 डिग्री पे। लेकिन एक्चुअल में ऑब्जर्वेशन क्या आ रहा है? बॉइलिंग पॉइंट 104 डिग्री सेल्सियस चला गया। ऐसा क्यों? तो हमारा कैलकुलेशन गड़बड़ क्यों हो गया?
क्यों गड़बड़ हो गया? हाँ, क्योंकि हम तो बाहर देख रहे थे ना एक मोल था, लेकिन वो एक मोल अंदर जाके उसका बिहेवियर क्या हो गया, 2 मोल के बराबर। तो 4 मोल जो बाहर था उसका बिहेवियर अंदर कैसा हो गया, 8 मोल के बराबर। इसीलिए कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी क्या हो गई, बदल गई। 102 डिग्री पे उबलने के बजाय 104 डिग्री पे उबला। तो ये जो 102 डिग्री था उबलने का, ये मेरा कौन सा कैलकुलेशन था, थ्योरेटिकल। कौन सा कैलकुलेशन था, थ्योरेटिकल। और ये मेरा 104 डिग्री सेल्सियस जो आया, ये कौन सा कैलकुलेशन है, observe. This is colligative property और not? Elevation in boiling point colligative property. ये कौन सा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, बोलिए बोलिए, कौन सा कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, थ्योरेटिकल। और ये कैसी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी है, ऑब्जर्व। और observed colligative property divided by theoretical colligative property क्या होती है, करके देखिए, करके देखिए। 104 डिवाइडेड बाय 102 कितना आएगा, 2। ये आया आई। तो आई की वैल्यू क्या मिल गई, 2। वो तो वैसे ही मिलनी थी। एक मोल NaCl में कितने आयन बनते हैं, बोलिए बोलिए, एक मोल से जितने आयन बनते हैं वही तो आई कहलाता है स्ट्रॉन्ग के केस में, सॉल्ट के केस में। नहीं समझे? एक मोल NaCl कितने आयन देता है, 2 देता है। और NaCl क्या है, सॉल्ट। और सॉल्ट क्या होता है, स्ट्रॉन्ग इलेक्ट्रोलाइट। अभी आप पढ़ चुके केस पूरा, है ना। तो जितने आयन देगा एक मॉलिक्यूल, उतने ही नंबर ऑफ आयन क्या बन जाएंगे, आई। तो आई कितना आएगा इसके लिए? तो हमने फॉर्मूला लगा के चेक किया, observed colligative property divided by theoretical, तो भी आई मिल गया 2। और अगर हम वो फॉर्मूला लगाते कि एक मॉलिक्यूल से कितने आयन बन रहे हैं, वो भी आई होता। या हम 1 + n - 1 alpha लगाते तो भी यही मिलता। समझ में आया कि नहीं आया? तो ये होता है तरीका। और यहां आपने देखा ऑब्जर्व डिवाइडेड बाय थ्योरेटिकल किया, आई मिल गया। ये कोई भी कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आप ले सकते हैं, osmotic pressure, elevation in boiling point जो यहां मैंने आपको बताया, फ्रीजिंग पॉइंट भी ले सकते हैं, RLVP भी ले सकते हैं, किसी भी चीज का रेशियो I दे देगा। समझ में आ गई बात कि नहीं आई? अच्छा, अब पूरी तरह से आप आई का कैलकुलेशन समझ गए। अब आई लगेगा कहां? तो जो चार कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हमने बनाई थी, पहला क्या था, RLVP which is P naught A minus PS divided by P naught A is equal to mole fraction of solute. दूसरा क्या था, elevation in boiling point, delta TB is equal to KF multiplied by molality. और तीसरा था, oh KB, sorry, this is KB, depression in freezing point, this is delta TF is equal to KF multiplied by molality. और चौथा क्या था, osmotic pressure, Pi is equal to CST, ठीक है, ये हमने बनाया था कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी, ठीक है। लेकिन ये सिर्फ किस पर लागू हो रहे थे? <clears throat> Organic compound पर, जिनका ना तो एसोसिएशन होता था ना डिसोसिएशन होता था। लेकिन अगर हम इलेक्ट्रोलाइट डाल दें, NaCl जैसे कंपाउंड डाल दें, तो फिर उसका एसोसिएशन भी हो सकता है, डिसोसिएशन भी हो सकता है, तो फिर ये नहीं लगते थे। तो हमने आई निकाला, I decide करके बताएगा कि कितने पार्टिकल वो बन रहा है। आई क्या डिसाइड करता है कि डिसॉल्व होने के बाद उसके कितने पार्टिकल, एक्चुअल में कितने पार्टिकल होते हैं। और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड करती है? नंबर ऑफ पार्टिकल पर। और नंबर ऑफ पार्टिकल कौन बता रहा है एक्चुअल में? आई। आई क्या बताता है भाई? घुलने के बाद उसके नंबर ऑफ पार्टिकल ओरिजिनल में कितने होते हैं आई बताता है। और कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड करती है? नंबर ऑफ पार्टिकल पर। इसलिए कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड करेगी? आई पर। और आई का नाम क्या है? Van't Hoff factor. तो कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी किस पर डिपेंड करने लग गई? Van't Hoff factor पर। तो हमने अपने सारे फॉर्मूले में Van't Hoff Factor चिपकाना शुरू कर दिया। ये जो फॉर्मूले हमने बनाए थे इसको एज it is रखा, वैसे ही सिर्फ क्या करना है, आई हर में चिपका देना है। आई का मल्टीप्लीकेशन कर दिया, यहां लगा दिया आई, यहां लगा दिया आई, यहां लगा दिया आई, यहां लगा दिया आई, हर एक में आई का मल्टीप्लीकेशन कर दीजिए, ठीक है, ठीक है। अब देखिए हमारे फॉर्मूले में कुछ फर्क पड़ा कि नहीं पड़ा। अगर मैं यूरिया डालता हूं एक मोल, तो यूरिया के लिए आई कितना होगा? 1। तो 1 रखिए, कुछ फर्क पड़ा क्या फॉर्मूले में? नहीं पड़ा, तो यूरिया के लिए वही आ गया। लेकिन अगर मैं NaCl डालता हूं तो NaCl के लिए कितना हो जाएगा आई? 2। तो फिर एक्चुअल में कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी तो 2 मोल पर डिपेंड कर रही थी ना, क्योंकि हम बाहर से देखते हैं 1 मोल है, घुलने के बाद वो NaCl कितना बन जाता है? 2 मोल। तो एक्चुअल में यहाँ 2 मोल होने चाहिए, तो वो 2 मोल की पूर्ति कौन करने वाला है? आई। आई आ गया। जैसे अभी मैंने आपको एलिवेशन इन बॉइलिंग पॉइंट का एग्जांपल दिया यहाँ NaCl का, तो आई की जगह फिर 2 रखेंगे तो ये उसका एक्चुअल कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी हमको बताएगा। अदरवाइज अगर ये आई नहीं होता तो मैं क्या मानता, मैं तो 1 मोल NaCl डाल रहा हूं, घुलने के बाद भी वो कितना होता होगा? 1 मोल ही होता होगा। अगर मेरे पास आई नहीं होता तो ये कौन डिसाइड करके बताता कि घुलने के बाद वो 1 मोल बना कि 2 मोल बना? नहीं पता चलता ना। मैं क्या सोचता कि मैं तो 1 मोल NaCl डाल रहा हूं तो 1 मोल ही होगा अंदर, तो हम ये फॉर्मूला लगाते, और ये क्या उसका एक्चुअल बॉइलिंग पॉइंट आता उसमें? नहीं आता। हमने एक्चुअल में ऑब्जर्वेशन करके देखा कि बॉइलिंग पॉइंट कितना आता था, 102 से बढ़ के 104 आ रहा था, है ना। तो ये क्यों आया? ऑब्जर्वेशन करने के बाद हमको पता चला ना कि ना जो हम कैलकुलेशन से निकाल रहे हैं वो तो नहीं आ रहा, इसका मतलब है एक फैक्टर है जो इसको इफेक्ट कर रहा है, और उस फैक्टर का नाम क्या है? Van't Hoff factor.
तो कौन डिसाइड करके बताएगा कि अंदर में एक्चुअल पार्टिकल कितने हैं? आई डिसाइड करेगा, इसलिए यहां आई लगा दिया। और आई ही कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी को डिसाइड करती है। कॉलिगेटिव प्रॉपर्टी आई पर ही डिपेंड करता है, ये चीज समझ में आ रहा है? इसलिए हर एक के साथ हमने क्या लगा दिया, आई। तो आई का कैलकुलेशन आपको समझ में आ गया कैसे करना है, और वो कैलकुलेशन करके यहां आप रखेंगे और सारे कैलकुलेशन वैसे ही करेंगे। जितने भी न्यूमेरिकल आपने बनाए हैं, अब उसमें सिर्फ एक क्वांटिटी और क्या बढ़ जाएगी, आई बढ़ जाएगी। आई रखिएगा और इसको भी साथ में मल्टीप्लाई करेंगे, ठीक है। तो ये है हमारा modified colligative properties, modified colligative properties, ठीक है। एक छोटी सी चीज यहीं पर और नोट कर लीजिए एज ए फॉर्मूला। एक हमने पढ़ा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन, एक पढ़ा डिग्री ऑफ एसोसिएशन, पढ़ा तो उसको भी नोट करिए। पहला मैं ले रहा हूं डिग्री ऑफ डिसोसिएशन। इसके लिए फॉर्मूला क्या बनाए थे हम, I is equal to 1 plus n minus 1 alpha. तो अल्फा कितना होगा, alpha is degree of dissociation. Alpha यहां से निकाल लीजिए, इस I को यहां भेजा तो ये हो, सॉरी इस 1 को यहां भेज रहा हूं तो ये हो गया I minus 1 is equal to this is n minus 1 alpha. तो अल्फा कितना हुआ, ये वाला पोर्शन इसके नीचे आ जाएगा, तो alpha is equal to I minus 1 divided by n minus 1। ये बन गया हमारा डिग्री ऑफ डिसोसिएशन अल्फा, ठीक है। इसको आप ऐसे भी कर सकते हैं, देखिए यहां से एक माइनस कॉमन लिया, यहां से एक माइनस कॉमन लिया, माइनस माइनस कट गए, तो ये फॉर्मूला और कैसे हो गया, this is 1 minus I divided by 1 minus n, ये, और एक तो ये है ही, ठीक है ना। इसी तरह से दूसरा है हमारा डिग्री ऑफ एसोसिएशन, और इसके लिए आई कितना बनाए थे, 1 plus 1 upon n minus 1 into beta, ये बनाए थे डिग्री ऑफ एसोसिएशन। और यहां से अगर हम इसको 1 को इधर भेजें तो this is I minus 1 is equal to 1 upon n minus 1 beta. तो बीटा कितना हुआ, which is degree of association, this is I minus 1 divided by 1 by n minus 1, ये ठीक है। माइनस साइन कॉमन निकाल के वैसा भी बना सकते हैं आप, समझ में आया। तो जरूरत पड़ेगी तो ये भी आप याद रखेंगे, ठीक है। लेकिन इसको याद करने के लिए ऐसा नहीं कि बहुत सारे फॉर्मूले आपको याद रखने, सिर्फ ये याद रखिए बेसिक, ये याद रखिए बेसिक, तो आपको बन जाएगा, ठीक है ना। हो गया, समझ में आए ये सारी चीजें। This is all about Van't Hoff factor. अब इसके न्यूमेरिकल खाली रह गए हैं, वो अपन अगली क्लास में करेंगे, ठीक है।